सादर प्रणाम।
नमस्कार।
काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना व्याख्यान श्रृंखला में आज हमारे साथ काशी हिंदू विश्वविद्यालय के पुरातन गौरव व काशी हिंदू विश्वविद्यालय की थाती प्रोफेसर ANAND PRADHAN जी हैं। आप भारतीय जनसंचार संस्थान Indian Institute of Mass Communication के प्रोफेसर हैं। मित्रों, ये जानकर बड़ा हर्ष होगा हम सभी को कि एक व्यक्ति जब अपनी संस्था के लिए अपना सर्वस्व देने को तत्पर रहता है तो निश्चित तौर पे हम फिर 1942 में गांधी के दिए हुए उस दीक्षांत भाषण को याद कर लें कि कोई भी संस्था और उस संस्थागत मूल्यों को बचाने की पहल, मुझे लगता है कि जो गांधी ने वो बात कही थी कि उस संस्था की और वहां के छात्रों की कुछ ऐसी विशेषताएं होती हैं जिसके जरिए उस छात्र की या फिर उस संस्था की साख और उसकी पहचान खड़ी होती है। आज हम प्रोफेसर ANAND PRADHAN जी के साथ हैं और आप हमारी संस्था के गौरव हैं। मैं पूरे काशी हिंदू विश्वविद्यालय परिवार की तरफ से, पूरा छात्र प्रकोष्ठ काशी हिंदू विश्वविद्यालय परिवार की तरफ से, ALUMNI CONNECT काशी हिंदू विश्वविद्यालय परिवार की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन करता हूं।
बहुत बहुत नमस्कार आपके इस स्वागत के लिए। जी धर्मेंद्र जी, धीरेन्द्र जी।
विश्वविद्यालय से 80 के दशक में स्नातक, परास्नातक की पढ़ाई की, पत्रकारिता से इसी विश्वविद्यालय से परास्नातक की पढ़ाई की और फिर उन्नीस सौ बानवे में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के अध्यक्ष पद के लिए विजयी प्रत्याशी के तौर पे आप निर्वाचित हुए। आपने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से तदुपरांत पीएचडी की उपाधि ग्रहण की। बाद में फिर चल करके आकाशवाणी में बतौर समाचार वाचक आपने नौकरी की शुरुआत की कुछ दिनों के लिए। बहुत सारे लोगों को ये बात नहीं पता है, लेकिन कुछ दिनों के लिए इंद्रप्रस्थ विश्वविद्यालय में भी आप अध्याप-, अध्ययन अध्यापन से जुड़े रहे और उसके बाद फिर Indian Institute of Mass Communication से आपका जुड़ाव हुआ जो अनवरत जारी है। सबसे बड़ी बात यह है कि आर्थिक और वैदेशिक मामलों पे आपके आलेख छपते रहे, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जब बहुत सारे लोग लिखते हैं तो उनकी सीमाएं ये होती है कि आप कम से कम भाषाई तटस्थता को बनाए रखें। वैसी स्थिति में बहुत सारे लोगों में भाषाई गिरावट देखने को मिलती है। ऐसे समय में जब खास करके वैदेशिक मामलों पे लिख रहे हो, जब भारत के आंतरिक हस्तक्षेप पे किसी देश के जरिए हम उस बात को कहना चाहते हो, तो हमारी जुबान और हमारी कलम दोनों फिसलने लगती है। वैसे में हम संवैधानिक तरीके से राष्ट्र और फिर राष्ट्र के परे जिस बातचीत को हम करना चाहते हैं, जो और भी राष्ट्र की संकल्पनाएं हैं उसके बीच में उन संवैधानिक दायरों के बीच में रख करके भाषा का कसाव, भाषा का गढ़ाव और भाषा का संयम निश्चित तौर पे एक आदर्श लेखक के तौर पे आपको स्थापित करता है।
हमें आपके बारे में लगातार बातचीत करते हुए, यहाँ के लोगों से संस्मरण सुनते हुए ये पता चला कि आनंद इकबाल के नाम से बचपन के दिनों से ही आप लगातार छोटी छोटी पत्र पत्रिकाओं में छपने लगे। धीरे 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 लोग आपको नोटिस करने लगे थे। तो ये जो पत्रकारिता का रुझान है, ये आपका नैसर्गिक रुझान है, ये आपकी परवरिश के साथ ही धीरे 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 आपके जीवन में और इस तरीके से जुड़ता चला गया जो ना सिर्फ़ पेशे के लिहाज से बल्कि पूरी दुनिया में मैं कहूँ कि सम्मान की दृष्टि से अगर किसी व्यवस्था में, नौकरी के पेशे में अगर किसी व्यवस्था को हम देख रहे हैं तो वो शिक्षण परंपरा और उसकी पूरी व्यवस्था है। और पत्रकारों की एक बड़ी फहरिस्त आपके पढ़े लिखे और पढ़ाने लिखाने के बाद तैयार हुई। जब भी हम लोग आपके पढ़ाए हुए विद्यार्थियों से जुड़ते हैं तो लोग कहते हैं कि हम लोगों ने फीचर लिखना, हम लोगों ने खबर लिखना, हम लोगों ने समाचार लिखना, रिपोर्टिंग लिखना, संस्मरण लिखना, डायरी लिखना, ये सारा लिखना अगर कुछ सीखा है तो मुझे लगता है कि हमारे जीवन में ANAND PRADHAN सर का बहुत बड़ा योगदान है। और सुन के सुकून मिलता है कि हमारे काशी हिंदू विश्वविद्यालय का एक ऐसा गौरव जिसकी ख्याति ना सिर्फ़ राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पत्रकारिता के जल की ज़रिए है, बल्कि हर उस नौजवान के दिल में आप बने हुए हैं जो कुछ पढ़ना, लिखना, बोलना और सीखना चाहता है। बहुत कम ऐसे अध्यापक आज के परिवेश में और आज के समय में मिलते हैं। अपने अध्यापकी दायित्व के बाद अपने बच्चों से इस तरीके का जुड़ाव रखते हैं। हमें अब भी वो समय याद है जब आप काशी आते हैं और Indian Institute of Mass Communication से जुड़ा हुआ कोई भी व्यक्ति काशी में या फिर लखनऊ के आसपास या इस परिवेश में अगर पत्रकार है, आप फ़ोन करते हैं, बुलाते हैं, मिलते हैं, उसके साथ किसी भी बच्चे के लिए, किसी भी विद्यार्थी के लिए अध्यापक का यह जुड़ाव उसके जीवन का सबसे बड़ा मेडल है। और ये आप जैसे अध्यापकों से ही हम लोग भी सीख रहे हैं। और मुझे लगता है कि ये सभी उन नए अध्यापकों को जो शिक्षण परंपरा से जुड़े हुए हैं या फिर उसकी कतार में खड़े हैं जिनको आगे चल करके उस व्यवस्था में आना है, मुझे लगता है कि यह विनम्रता, यह सादगी, अपने बच्चों के प्रति यह लगाव और खास करके भाषा पे, चाहे वो बोलने का मामला हो चाहे वो लिखने का मामला हो, वो संयम ज़रूरी है। तो पत्रकारिता और जन आंदोलन से आपका जुड़ाव, फिर बाद में पत्रकारिता का प्रशिक्षण, फिर बाद में सामाजिक और राष्ट्रीय मुद्दों पर समसामयिक आलेख, जिसको पढ़ते हुए हम लोग बड़े हुए हैं। तो पत्रकारिता में ये नए कीर्तिमान हैं जो आपको आज के समसामयिक दौर के उन सभी शीर्ष पत्रकारों के साथ ला करके खड़ा करता है, जहाँ से हम लोग सीखने और सिखाने की प्रक्रिया में जुड़े हुए हैं। सर, आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत अभिनंदन। और आज आपका विषय बड़ा सामयिक विषय है और इस पे बातचीत आज के समय में बहुत ज़रूरी है, तो उस विषय पे हम सीधा आपके साथ जोड़ते हैं। बहुत अभिनंदन।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर धीरेन्द्र राय जी।
आ, मुझे सचमुच में आ, एक तरह से BANARAS HINDU UNIVERSITY के पूर्व छात्र के बतौर, पूरा छात्र के बतौर, ALUMNI के बतौर आ, बहुत गर्व और खुशी का अनुभव हो रहा है। हमारे लिए एक ऐसा मौका है जब विश्वविद्यालय ने मुझे आमंत्रित किया, आ, फिर से बातचीत करने के लिए बुलाया और एक ऐसे विषय पर बातचीत करने के लिए बुलाया, यानी महामारियों के इतिहास और उनके क्या सबक हैं, उसकी भविष्य की क्या चुनौतियाँ हैं, उस पर बोलने के लिए बुलाया है, जो इस समय पूरी दुनिया में जन स्वास्थ्य के लिए, पब्लिक हेल्थ के लिए, राष्ट्रीय सरकारों, नागरिक समाज, वैश्विक समुदाय के लिए सबसे बड़ी चुनौती बना हुआ है, जो अखबारों और मीडिया की लगातार सुर्खियों में है, जो इस समय जिसको हम कहते हैं कंटेम्पररी सब्जेक्ट के रूप में लगातार इवॉल्व कर रहा है। अभी हम उससे बाहर नहीं निकले हैं। हम एक ऐसी महामारी से जूझ रहे हैं जो पिछली एक सदी में सबसे बड़ी महामारी है। इस महामारी ने पूरी दुनिया को एक तरह से त्रस्त किया है, पूरी दुनिया में इसका संत्रास महसूस किया जा रहा है, लाखों लोगों की इसमें मौत हुई है, करोड़ों लोग इससे इन्फेक्ट हुए हैं और इसने एक तरह से पूरे जनमानस को, दुनिया की सरकारों को, नागरिक समाज को, सबको झकझोर कर रख दिया है। एक ऐसे विषय पर आ, मुझे नहीं मालूम कि बीएचयू छात्र, पूरा छात्र प्रकोष्ठ के प्रभारी कोऑर्डिनेटर डॉक्टर धीरेन्द्र कुमार राय ने मुझे इस विषय के लिए क्यों उपयुक्त समझा। मैं कोई प्रोफेशनल इतिहासकार नहीं हूं, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, मैं दरअसल मीडिया और पत्रकारिता का अध्यापक और एक शोधकर्ता हूं। पर ऐसा लगता है कि डॉक्टर धीरेन्द्र राय, जो खुद भी पत्रकारिता के अध्यापक हैं और पत्रकारिता में जो हम सब लोग पढ़ते और पढ़ाते हैं उसके बारे में ये कहा जाता है कि पत्रकारिता जल्दी में लिखा हुआ इतिहास है। तो कहीं उनको ऐसा लगा होगा कि चूंकि जल्दी में लिखा इतिहास है तो आज के समय में जो कुछ हो रहा है उन पर मैं शायद कुछ रोशनी डाल पाऊं, पत्रकारिता के एक छात्र और अध्यापक के बतौर भी, और एक तरह से आज के दौर में जो कुछ हो रहा है उस पर एक पत्रकार और एक समाज वैज्ञानिक के रूप में जो हमारी निगाह रहती है उस संदर्भ में भी। कारण जो भी हो, धीरेन्द्र जी ने मुझे बुलाया, बीएचयू के पूरा छात्र प्रकोष्ठ ने मुझे इस कार्यक्रम में खास करके इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि BANARAS HINDU UNIVERSITY, जिसके हम सब लोग छात्र हैं, जिस विश्वविद्यालय ने हमें बनाया, उसके 105 साल पूरे हो गए हैं।
उसी विश्वविद्यालय के बारे में जिसको ज्ञान की हम राजधानी मानते हैं, उस विश्वविद्यालय ने मुझे बुलाया, मुझे मेरे लिए गर्व की बात है। लेकिन अगर इस व्याख्यान में और इस चर्चा में जो आने वाले समय में जो बातें मैं कहने जा रहा हूँ, उस पर जो बातें करने जा रहा हूँ, उसमें अगर कोई कमी और खामी रहती है तो उसके लिए डॉक्टर धीरेन्द्र कुमार राय जिम्मेदार नहीं है, उसके लिए पूरी तरह मैं जिम्मेदार हूँ। पर मैं कोशिश करूँगा कि इन महामारियों के बारे में एक संक्षिप्त सा इतिहास आपसे चर्चा करूँ, साथ ही साथ आपसे यह भी बात करूँ कि इन महामारियों के क्या सबक हैं और आने वाले समय में किस तरह की चुनौतियाँ हैं। इन सब प्रश्नों पर आने से पहले एक छोटा सा एक तरह से आप कहें तो एनेक्डोट भी आपसे शेयर करना चाहता हूँ। दरअसल हमारी पीढ़ी और हमारे से एकाध पहले की पीढ़ी और हमारे बाद की पीढ़ियों ने Mahamariyan देखी नहीं है, जिसको हम पैंडेमिक्स कहते हैं, वो पैंडेमिक्स या महामारी देखी नहीं है। जिस तरह की महामारी आज COVID 19 के समय हम देख रहे हैं, उस तरह की महामारी हमारी पीढ़ी और हमारे बाद की पीढ़ी ने तो बिल्कुल ही नहीं देखी और हमारे पूर्व की भी दो तीन पीढ़ियों ने शायद नहीं देखी। लेकिन हमें इसका बिल्कुल अंदाजा नहीं है कि उन महामारियों में जो कि करीब करीब 18वीं और 19वीं शताब्दी के शुरुआती दशकों में भारत को और दुनिया के बहुत सारे देशों को उन्होंने बुरी तरह से परेशान किया, बहुत तबाही मचाई, उनके बारे में शायद हमारी स्मृतियों में बहुत कुछ कम है। हमारी उस उनके बारे में स्मृतियाँ बहुत कम है, बहुत कम कुछ आपको मिलेगा कि उन महामारियों के दौरान क्या हुआ। लेकिन मैं आपसे यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि हमें भले उसके बारे में कोई अंदाजा ना हो, लेकिन मैं जब छोटा था तो मेरे पिताजी आ, आ, एक कहानी सुनाया करते थे जो कि एक सच्ची कहानी थी और इस कारण उससे मेरा एक रिश्ता जुड़ता है। आ, मेरे पिताजी के पिता यानी मेरे बाबा जो अठारह सौ पंचानवे छियानवे के आसपास यानी कि 19वीं सदी के आखिरी वर्षों में करीब पाँच साल की उम्र के रहे होंगे। तो जैसा कि मैं अब मैं आप ये बताना चाहता हूँ कि मैं उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में मोहम्मदाबाद तहसील का एक छोटा सा गाँव है सुल्तानपुर, जो गंगा के किनारे है, वहाँ का रहने वाला हूँ। मेरे पिता वहीं रहते हैं, मेरे बाबा तो निश्चित तौर पर वहाँ थे, वहीं रहते थे, एक किसान थे। आ, तो उन्होंने बताया मेरे पिता ने कि जब मेरे बाबा पाँच साल के थे तो अठारह सौ चौरानवे और छियानवे के बीच भारत में प्लेग की महामारी आई थी।
और वो प्लेग की महामारी इतनी भयानक थी, उसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि मेरा एक जो परिवार, संयुक्त परिवार था, किसानों का संयुक्त परिवार था, मेरे बाबा पाँच साल की उम्र के थे, उस एक परिवार में सोलह लोगों की मौत हुई थी और बहुत छोटे से समय के अंदर प्लेग से सोलह लोगों की मौत हुई। एक समय ऐसा था, मेरे बाबा आ, की कहानी आ, हमारे पिताजी बताते हैं कि घर में एक शव का दाह संस्कार करके लोग गंगा नदी के किनारे से घर लौटते थे और वहाँ एक दूसरी लाश पड़ी होती थी। इस तरह की तबाही, इस तरह का महामारी का तांडव आ, मेरे परिवार ने खुद झेला है। उसकी कहानियाँ हमारे रोंगटे खड़े हो जाते थे। किसी तरह से हमारे पाँच साल के बाबा की जान बच गई, लेकिन उस महामारी ने जो असर छोड़ा होगा उसकी कल्पना करिए। आप सब जानते हैं कि भारत एक तरह से 1817 से लेकर के 1920 के बीच के जो 100 साल हैं, इन 100 सालों में तीन बड़ी Mahamariyan आई। आज हमको लगता है कि महामारी, हमने COVID 19 को देखा जो पिछले 100 साल में पहली इतनी बड़ी महामारी थी, लेकिन 1817 से लेकर के 1920 के बीच में पूरी दुनिया में तीन बड़ी Mahamariyan आई। पहले हैजा, फिर प्लेग और उसके बाद इन्फ्लुएंजा। इन तीनों महामारियों ने इतनी भयानक तबाही मचाई और उन सब के एक तरह से एपिसेंटर के रूप में, उसके केंद्र में भारत भी था, जहाँ भारत में भी इसने भारी तबाही मचाई। आप कल्पना नहीं कर सकते कि भारत में इन महामारियों ने कितनी महामारी, कितनी तबाही मचाई थी। इसका अंदाजा एक इस बात से आप लगा सकते हैं कि एक दौर था जब हमारे देश में भी, भारत में भी, और वो एक ब्रिटिश कालीन भारत था, आ, हम एक गुलाम देश थे, उपनिवेशवाद का दौर था, ब्रिटिश साम्राज्यवाद एक तरह से अपने उठान पर, चढ़ान पर था, ये वो दौर था। और उस दौर में भारत में ये स्थिति थी कि छोटे बच्चों को परिवार की गिनती में गिना नहीं जाता था। लोग एक तरह से आम भारतीय की औसत आयु, आज कल्पना आप नहीं कर सकते, सिर्फ 25 साल थी। कोई भी 25 वसंत से ज्यादा नहीं देख पाता था। इस बात की बहुत कम संभावना थी कि कोई आम भारतीय उस 19वीं शताब्दी के शुरुआती वर्षों में 25 साल की उम्र को पार कर पाए। अपने पोतों का मुँह देखना तो बिल्कुल नामुमकिन जैसा था। बहुत कम लोग ऐसे थे, भाग्यशाली लोग थे जो अपने पोतों का मुँह देख पाते थे। औसत आयु बहुत कम थी और उसकी पीछे बड़ी वजह यही बीमारियाँ और Mahamariyan थी।
एक दौर ऐसा था जिस दौर में भारत में युद्ध, अकाल, प्राकृतिक आपदाएँ और Mahamariyan एक तरह से हमारे आम जीवन का हिस्सा थी। 18वीं शताब्दी के दूसरे दशक से लेकर के 20वीं शताब्दी के पहले दो दशकों के बीच 100 सालों में दुनिया ने न जाने कितनी Mahamariyan देखी, कई स्थानीय स्तर पर एपिडेमिक्स देखे, कई पैंडेमिक्स देखे, कई बार उनकी जो लहरें आई, एक तरह से जिनको हम वेव कहते हैं, वो वेव की तरह आई, जैसे आज हमने देखा COVID 19 के समय में कि वो एक वेव की तरह इतनी तेजी से पूरी दुनिया में फैल गया, जितना पहले इतनी तेजी नहीं थी, क्योंकि पहले यातायात के साधन इतने फास्ट नहीं थे, इतने तेज नहीं थे। आज कुछ घंटों में Mahamariyan एक देश से दूसरे देश पहुँच जाती हैं, कुछ मिनटों में एक शहर से दूसरे शहर तक पहुँच जाती हैं, लेकिन एक जमाने में ये सालों साल चलती रहती थी। कई बार पांच-पांच साल, छह-छह साल, सात-सात साल उन महामारियों का प्रकोप बना रहता था। और इतिहासकारों का अनुमान है कि इन तीन महामारियों में, जो तीन बड़ी महामारियों का मैंने जिक्र किया, हैजा, प्लेग और इन्फ्लुएंजा, इनमें दुनिया भर में इन 100 सालों में 19वीं सदी के दूसरे दशक से लेकर के 20वीं सदी के दूसरे दशक के बीच में कोई 7 करोड़ से ज्यादा लोगों की मौत इन महामारियों के कारण हुई। और सबसे बड़ी बात है कि इन महामारियों में भारत, अकेले भारत में इन 100 सालों में करीब 4 करोड़ लोगों की मौत हुई। भारत उस समय, हम सब जैसा कि जानते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार का बड़ा हिस्सा भारत का हिस्सा था, उसमें 4 करोड़ लोगों की मौत हुई। उदाहरण के लिए मैं एक आपको बताना चाहता हूँ, आप में से बहुत सारे सुधी श्रोता होंगे, दर्शक होंगे, उन सब लोगों को यह बताना चाहता हूँ कि जो 1918 से 20 के बीच में, जिसे स्पेनिश फ्लू के नाम से जाना जाता है, जो वास्तव में इन्फ्लुएंजा की महामारी थी, जिसने पूरी दुनिया में भारी तबाही मचाई, उस तबाही का एक बड़ा मंजर, एक बड़ा असर हमने भारत पर भी देखा था। पूरी दुनिया में करीब 4 से 5 करोड़ लोगों की मौत हुई थी, अकेले भारत में 2 करोड़ लोगों की मौत हुई थी। जो ताजा अनुमान कहते हैं, जो ताजा आंकड़े हैं, जो इतिहासकारों ने और समाजशास्त्रियों ने, अर्थशास्त्रियों ने खोजबीन करके सामने लाया है, उसके मुताबिक 2 करोड़ लोगों की मौत भारत में हुई थी।
इस दो हज़ार उन्नीस सौ अठारह से 20 के बीच का समय था ये। 1918 में हिंदी के जाने माने कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिनके बारे में आप सब जानते होंगे, उनकी उम्र करीब 22 साल थी और उन्होंने अपने, अपनी आत्मकथा कुल्ली भाट में लिखा है कि इलाहाबाद में के पास डालमऊ में जो कि एक जगह है उन्नाव में, डालमऊ में वो गंगा के किनारे तट पर खड़े थे और जहाँ तक उनकी नज़र जाती थी, वहाँ पानी में इंसानी लाशें ही लाशें दिखाई देती थी। उन्होंने लिखा है कि मेरे ससुराल से खबर आई कि मेरी पत्नी मनोहरा देवी भी चल बसी है। मेरे भाई का सबसे बड़ा बड़ा बेटा जो पंद्रह साल का था और मेरी एक साल की बेटी ने भी दम तोड़ दिया है। मेरे परिवार के और कई लोग हमेशा के लिए जाते रहे थे। लोगों के दाह संस्कार के लिए लकड़ियाँ कम पड़ गई थी। ये निराला जी लिख रहे हैं कुल्ली भाट में। पलक झपकते ही मेरा परिवार मेरी आँखों के सामने से गायब हो गया था। मुझे अपने चारों तरफ़ अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता था। अखबारों से पता चलता था कि ये सब एक बड़ी महामारी के शिकार हुए थे। हम सब जानते हैं कि ये इन्फ्लुएंजा सैनिकों और जहाजियों के ज़रिए 1918 में मुंबई पहुँचा था और मुंबई से फिर रेलों, पानी के जहाजों और प्रवासी मजदूरों के ज़रिए, सैनिकों के ज़रिए जो द्वितीय पहला विश्व युद्ध लड़ करके लौट रहे थे, उनके ज़रिए पूरे भारत में फैला और इतनी तेज़ी से फैला कि पूरे देश में, लगभग देश के बड़े हिस्से में यह इन्फ्लुएंजा फैल गया। उसका कोई इलाज नहीं था। और सबसे बड़ी बात यह थी कि इस इस महामारी के दौरान सबसे ज़्यादा लोगों की मौत इसलिए भी हुई कि यह वही साल था जिस साल बहुत ज़बरदस्त सूखा पड़ा। इस सूखे के कारण जो अकाल की स्थिति थी, लोगों के अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि इस तरह की महामारी से लड़ पाते, उनके शरीर के अंदर ताकत नहीं थी। इस महामारी में सबसे ज़्यादा महिलाओं की मौतें हुई, क्योंकि हम सब समझ सकते हैं कि हमारे संयुक्त परिवारों में महिलाएँ सबसे आखिर में खाना खाती हैं, जो बचा खोचा खाना खाती हैं, सबसे ज़्यादा तीमारदारी के काम में वही लगती हैं, तो सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट वही होती थी। संक्रमण उनको सबसे ज़्यादा होता था, सबसे ज़्यादा कमज़ोर शरीर उनका था और इसका नतीजा और उसकी कीमत सबसे ज़्यादा उन्होंने चुकाई। और सूखे के कारण लोगों के पास अनाज नहीं था, खाना नहीं था, भूखमरी की स्थिति थी। इन सब कारणों से इस महामारी के दौरान, इन्फ्लुएंजा की महामारी के दौरान भारत में दो करोड़ लोगों की मौत हुई। कहते हैं महात्मा गांधी भी इन्फ्लुएंजा से प्रभावित हुए, वो भी उसके शिकार हुए, उनकी जान बच गई। प्रेमचंद पर भी को भी संक्रमण का शिकार होना पड़ा, उनकी भी जान बच गई। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इससे बच नहीं पाए। वो अभागे भारतीय लोग जो इस बड़ी महामारी में मारे गए, उसने एक ऐसी स्थिति पैदा की हिंदुस्तान के इतिहास में जो अभूतपूर्व थी। अभूतपूर्व इस मायने में थी कि इस महामारी में, और एक तरह से हमें याद रखना चाहिए कि प्लेग की महामारी भी जो अठारह सौ चौरानवे से छियानवे के बीच भारत पहुँची थी, उसका भी काफी असर कई जगहों पर था। इन सब के कारण भारत के ज्ञात इतिहास में जो आंकड़े हैं, उन आंकड़ों के मुताबिक 1911 से 1921 के बीच का जो दशक है, जो जनगणना शुरू हुई, तो जनगणना में पहली बार और अब तक के ज्ञात इतिहास में एकमात्र वो दशक है 1911 से लेकर 1921 के बीच में, जब भारत की आबादी इन महामारियों के कारण, खास करके इन्फ्लुएंजा के कारण, पहली बार आबादी घट गई। आबादी में वृद्धि नहीं हुई, आबादी घट गई। ये भारत के ज्ञात इतिहास में तमाम जनगणनाओं में जो अब तक जनगणनाएँ हुई हैं, हर बार भारत की आबादी बढ़ी है और लगातार बढ़ी है, लेकिन 1911 से 21 के बीच में पहली बार आबादी घट गई। हालत ये हुई थी, जैसा कि इस बार हम कोविड के समय में देख रहे हैं, उस समय भी, उस दौर में भी 1918 में भारत का के आर्थिक इतिहास का एक सबसे बुरे सालों में से एक साल है। भारत की विकास दर शून्य से नीचे चली गई, माइनस दस दशमलव आठ फीसदी पहुँच गई थी। सूखे के कारण महँगाई ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। ये जो कहानियाँ हैं, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि इसने एक तरह से भारत में जो अंग्रेजी राज था, अंग्रेजी राज के खतरों, उसकी लूट, उसके कारण जो भारतीयों को नुकसान हो रहा था, उसके खतरों की तरफ भी लोगों का ध्यान उठाया। और यही 1920 के बाद भारत में जो स्वतंत्रता आंदोलन है, आजादी की लड़ाई का आंदोलन है, वो आ, उस आंदोलन ने भी, जो उपनिवेशवाद विरोधी आंदोलन है, वो भी बहुत तेज होता है। लोगों को अंग्रेजी राज्य की सीमाएँ, उसके खतरे, उसकी लूट साफ दिखाई पड़ने लगी। मैं यहाँ यह कहना चाहता हूँ कि जैसा कि हम सब जानते हैं कि महामारियों ने दुनिया भर में इतिहास को बदलने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। सब लोग मानते हैं कि दुनिया के इतिहास को गढ़ने में, बदलने में युद्धों की, राजनीतिक सामाजिक क्रांतियों की, वैज्ञानिक आविष्कारों के साथ-साथ वैश्विक महामारियों की भी बहुत बड़ी भूमिका रही है। हालाँकि हम वैश्विक महामारियों के बारे में बहुत कम बात करते हैं, युद्धों के बारे में ज्यादा बात होती है, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक क्रांतियों के बारे में ज्यादा बात होती है, आविष्कारों के बारे में, वैज्ञानिक आविष्कारों के बारे में ज्यादा चर्चा होती है। लेकिन महामारियों ने दुनिया के इतिहास को बदलने में, गढ़ने में भी बड़ी भूमिका निभाई है। इस पर बहुत कम चर्चा होती है। और कई बार मुझे ऐसा लगता है, और बहुत सारे समाज वैज्ञानिकों को अब लग रहा है कि अगर हम इन महामारियों के इतिहास को भूल जाएँ, और मुझे आ, मैं धन्यवाद कहना चाहता हूँ BANARS HINDU VISHWAVIDYALAYA ALUMNI प्रकोष्ठ का, जिन्होंने मुझे इस विषय पर बुलाने के, बात करने के लिए बुलाया। मैं प्रशासन का धन्यवाद ज्ञापन करना चाहता हूँ, आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे इस विषय पर बोलने के लिए बुलाया। हम जब इनको भूल जाते हैं, इन महामारियों के खतरों को और इनके कारण जो हमें सबक मिले उनको भूल जाते हैं, इन महामारियों को हम अपने यादाश्त से बाहर कर देते हैं, अपने इतिहास से बाहर कर देते हैं, इनके बारे में कम पढ़ते और पढ़ाते हैं और शोध करते हैं, तो कई बार जिसको हम कहते हैं कि इतिहास अपने को दोहराता है, इतिहास अपने को दोहराता है। पर पहली बार हमें या, याद रखना चाहिए कि जब इतिहास अपने को दोहराता है और हम अपने अपनी स्मृतियों में उसको खत्म कर देते हैं, तो कई बार उसका भारी नुकसान हमको उठाना पड़ता है। इसलिए आज जब इस विषय पर हम चर्चा कर रहे हैं, इस पर बात कर रहे हैं, तो हमें उस इतिहास की तरफ भी जाना चाहिए, उसके बारे में सुन, सोचना चाहिए कि जैसे युद्धों ने दुनिया के इतिहास पर अपनी छापें छोड़ी हैं, उसी तरह से महामारियों ने भी इतिहास में बहुत कुछ बदला है। इतिहास बतलाता है कि महामारियों के बाद जितनी भी बड़ी महामारियाँ आई, उनके बाद दुनिया वैसी नहीं रह गई जैसी महामारियों से पहले थी। कहा जाता है कि कोरोना महामारी के बाद भी दुनिया बदल जाएगी और काफी बदलाव इसमें दुनिया में हम देख रहे हैं। काफी मुद्दों पर लोगों के बीच चर्चा और बहसें हो रही हैं। यह सच है कि इतिहास आश्चर्यों और उलटफेर से भरा हुआ है, लेकिन इस कारण को, और इस कारण कोई दो आ, संकटों के बीच में पिछले जो PANDEMICS थे या महामारियाँ थी उनमें और आज COVID 19 में आ, कोई तुलना नहीं हो सकती, क्योंकि बहुत इतिहास में अक्सर उलटफेर और बहुत सारा परिवर्तन रहता है, बहुत पर, परिस्थितियाँ बदल जाती हैं, सिचुएशंस बदल जाती हैं। लेकिन आज जब हम बात कर रहे हैं पिछले इतिहास की, तो हमें ये याद पर करना पड़ेगा कि पिछले सौ सालों में दुनिया ने देशों और महाद्वीपों की चौहद्दियों को लांग करके इन महामारियों ने कितनी दूर दूर तक वो फैली। आखिरी जो बड़ी महामारी थी जिसके बारे में भी हम चर्चा कर रहे थे, 1918-19 में स्पेनिश फ्लू या इन्फ्लुएंजा थी, जिस, जिसने, जिसमें करोड़ों लोगों की मौत हुई।
लेकिन इस बीच हम सब जानते हैं कि दुनिया के स्तर पर 1920 के बाद कोई बड़ी महामारी नहीं आई थी, लेकिन ऐसा नहीं कि बीमारियाँ खत्म हो गई। ये बात सही है कि ये दौर ऐसा था, पिछले 100 सालों का इतिहास 1920 से लेकर के ये 2020 के बीच में, इन 100 सालों में दुनिया ने बहुत तरक्की की, चिकित्सा विज्ञान ने बहुत तरक्की की, विज्ञान ने बहुत तरक्की की, बीमारियों पर हम बहुत हद तक काबू पाने में कामयाब रहे हैं। Mahamariyan अब बहुत एक तरह से कई Mahamariyan जो थीं, चाहे वो हैजा हो, प्लेग हो, आ, काफी हद तक इन्फ्लुएंजा के टीके के कारण और इनके बारे में जो दवाएँ खोजी गईं, उनको काबू पाने में हम काफी कामयाब हुए हैं। आपको एक जानकर हैरानी होगी, आज उसकी कोई चर्चा भी नहीं करता, जो आ, आ, जिसको आ, चेचक कहते हैं, स्मॉल पॉक्स, एक जमाने में आ, उसने पूरी दुनिया में हाहाकार मचाया था, लाखों लोगों की मौत हुई थी, खास करके अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में तो उसने जबरदस्त कहर मचाया था। चेचक पहली बार जब कोलंबस ने अमेरिका को खोजा और अमेरिका में लोगों का यूरोप से जाना शुरू हुआ, तब चेचक अमेरिका पहुँची। और अमेरिका के लोगों को, चाहे वो कनाडा रहा हो, अमेरिका रहा हो, मेक्सिको रहा हो आज का, वहाँ के जो स्थानीय नागरिक थे वो उनको इस चेचक का कभी अंदाजा नहीं था, पता नहीं था। और ये जब चेचक वहाँ पहुँचा तो उनके अंदर कोई इम्यूनिटी नहीं थी उसको लेकर के, और पूरी की पूरी आबादी एक तरह से सफाया हो गई। इसी तरह से न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में स्मॉल पॉक्स से बहुत लोग मारे गए। आज ऐसा लगता है कि वो चेचक इतिहास की बात हो गई, टीकों ने और चिकित्सा विज्ञान ने उस पर कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन इन महामारियों ने, आपको ये जानकर के हैरानी होगी कि इन महामारियों ने किस तरह से दुनिया को बदला है। इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि आज जो हम देखते हैं और Mahamariyan किस तरह से फैलती हैं, उसमें भूमंडलीकरण का क्या योगदान है, उसमें उपनिवेशवाद का क्या योगदान है, इसके बारे में भी हमें सोचना पड़ेगा। और इनकी इनकी भी भूमिका को हमें देखना पड़ेगा कि किस तरह से उन्होंने एक तरह से आ, हमारी दुनिया को बदला है। आपको मैं ये बताऊँ कि ये जो हैजा है, सबसे जो पहली बड़ी महामारी दुनिया में फैली, जगह-जगह फैली, ये हैजा जो आज एक तरह से हमारे काबू में है, उसे मौतें नहीं उस तरह से होती जिस तरह से एक जमाने में होती थी। ये हैजा पानी के जहाजों और नावों से यात्रा करते हुए एक इलाके से दूसरे इलाके तक, एक देश से दूसरे देश तक सप्ताहों में, महीनों में, सालों में पहुँचता था। लेकिन आज भूमंडलीकरण, आज जिस तरह से दुनिया में तरक्की हुई है, यातायात के साधन जितने तीव्र हुए हैं, उनके कारण अब एक एयरपोर्ट से दूसरे एयरपोर्ट तक, एक देश से दूसरे देश तक ये Mahamariyan, ये बीमारियाँ मिनटों में, घंटों में और कुछ दिनों में पहुँच जा रही हैं, जैसा कि कोविड के मामले में हमने देखा।
कि कुछ ही महीनों के अंदर, कुछ ही सप्ताहों के अंदर दरअसल वो बीमारी चीन से निकल करके और दुनिया भर में फैल गई, खास करके विकसित देशों तक पहुँच गई, जहाँ हमारे राष्ट्रीय सीमाएँ एक तरह से बेमानी हो गई। वायरस के लिए कोई राष्ट्रीय सीमा नहीं है। और जिस तरह से उन्होंने सीमाओं को लांग करके मिनटों और घंटों के अंदर दुनिया के तमाम हिस्सों में पहुँच गए, ये एक हमारे सामने चेतावनी भी है, उदाहरण भी है। आपको बताना चाहता हूँ, जो सा, सार्स वायरस है, सार्स वायरस गुआंगझू के सुन यात-सेन अस्पताल के एक डॉक्टर लिउ जियानलू और हांगकांग के एक होटल मेट्रोपोल से निकलकर सिर्फ़ 24 घंटे में पाँच देशों और कुछ ही दिनों में 32 देशों में पहुँच गया था। हवाई उड़ान का यह चमत्कार है कि वायरस से संक्रमित एक आदमी ने महामारी को पूरी दुनिया में फैला दिया। यह सार्स के समय हुआ था। हवाई उड़ानों की ताकत, सुगमता, आराम और गति ने बिल्कुल नामालूम और गुमनाम रोगाणुओं, विषाणुओं के लिए भी समुद्रों, महाद्वीपों और महादेशों को लांघना और एक जगह से दूसरी जगह तक पहुँचना बहुत आसान बना दिया है। कुछ रोगाणु लोगों के बीच करीबी फैल, करीबी के कारण फैलने का रास्ता खोजते हैं तो कुछ बहुत जटिल और टेढ़े मेढ़े रास्तों से एक जगह से दूसरी जगह और लोगों के बीच फैलने का रास्ता खोजते हैं। ये जो रोगाणु है, ये जो विषाणु है, वायरसेस, इन पर अभी हम काबू नहीं पा पाए। बैक्टीरिया पर बहुत हद तक काबू पा लिया, लेकिन ये वायरस अभी भी हमारे कंट्रोल में नहीं है। चिकित्सा विज्ञान में इतनी प्रगति के बावजूद वायरस अभी भी हमारे कंट्रोल से बाहर है। इनमें से कई से हम बच सकते हैं, जैसे हैजा के लिए जिम्मेदार जो रोगाणु है, जो पैथोजन है, विब्रियो कॉलरा, जो इंसान के जो मल से निकल करके लोगों तक पहुँचता है। इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि इंसानों के खाने पीने में उसके मल के हिस्से न पहुँचे, और ऐतिहासिक कारणों से और सामाजिक परिस्थितियों के कारण ये कई बार असंभव हो जाता है। आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज जो जिस जो, जो हैजा हमारे सामने नहीं है, उसका एक इतिहास है। 1832 में न्यूयॉर्क में जब हैजा फैला और उसमें सैकड़ों लोग मारे गए, क्योंकि न्यूयॉर्क में, जिस न्यूयॉर्क को आज प्रगति का, विकास का एक तरह से प्रतिमान माना जाता है, वो न्यूयॉर्क 1832 में उसकी हालत क्या थी, उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि जब वहाँ हैजा फैला तो उसमें सैकड़ों लोग मारे गए, क्योंकि न्यूयॉर्क में इंसानों और पशुओं के मल मत मल मूत्र को निपटाने की कोई व्यवस्था नहीं थी, सैनिटेशन की कोई व्यवस्था नहीं थी। उस समय न्यूयॉर्क में प्रिवीज और लैट्रिन यानी जो सूखे पैखाने थे, जो आज भी भारत के बहुत सारे इलाकों में हैं और जिनसे निपटने की और जिनको बदलने की हम कोशिश कर रहे हैं, जिसका मलमूत्र पास की नदियों जैसे न्यूयॉर्क की जो नदी है हडसन, ईस्ट रिवर में डाल दिया जाता था, तालाबों में फैला दिया जाता था, फेंक दिया जाता था वो जो मलमूत्र थे। इस मलमूत्र को उठाने और बहाने की प्रक्रिया में उसका कुछ हिस्सा सड़कों में, गलियों में गिर जाता था, बिखर जाता था। और आपको जानकर के हैरानी होगी कि इसे रात में उठा करके फेंका जाता था क्योंकि उसमें बहुत दुर्गंध होती थी। तो चूँकि रात में फेंका जाता था, इसीलिए अंग्रेजी में जो मल है उसको नाइट सॉइल भी कहते। दूसरी ओर न्यूयॉर्क, खास करके जो मैनहट्टन है, जो मैनहट्टन का इलाका जिसके बारे में आप जानते हैं कि आज वो एक तरह से प्रगति का और समृद्धि का और अथाह दौलत का केंद्र है, वो मैनहट्टन का इलाका नदियों नालों को पाट करके बनाया गया था और उसका कुछ हिस्सा समुद्र से छीना गया था। इस प्रक्रिया में बाढ़ के समय, समुद्र में ज्वार के समय आने वाला पानी सड़कों और निचले हिस्सों में मल मूत्र को फैला देता था। पूरी गलियाँ बजबजाती रहती थीं और कई बार छिछले कुएँ जो थे पानी जिनसे पीने का इस्तेमाल किया जाता था, उसमें भी ये मल पहुँच जाता था। और इसके कारण कई बार जो पानी पीने का सप्लाई का पानी था, पानी का जो सिस्टम था, उसमें भी ये मल मूत्र मिल जाता था। और ये व्यवस्था के कारण ऐसा हुआ कि पानी कई बार रिश्ता हुआ भूमिगत जल में भी पहुँच जाता था। और इस विब्रियो कॉलरा ने न्यूयॉर्क में भारी तबाही मचाई थी। और एक बार नहीं मचाई, उसके कई वेव्स आए। जो 1832 की बात मैं कर रहा हूँ, 1832 से 36 के आसपास तक एक वेव आया, उसके बाद के भी दशकों में कई वेव आए हैजे के। और उस समय तक आपको यह जानकर हैरानी होगी कि हैजा के बारे में यह स्पष्ट नहीं था कि हैजा होता क्यों है। उस समय तक जो चिकित्सा विज्ञान में एक समझ थी जिसको वो मियास्मा कहते हैं, उस मियास्मा के तहत वो ये मानते थे, ये ये यूरोप की बात मैं कर रहा हूँ, ये अमेरिका की बात कर रहा हूँ, वहाँ पर चिकित्सा विज्ञान का जो दौर था उस दौर में ये माना जाता था कि ये मियास्मा के कारण है। और मियास्मा का मतलब ये था कि जो हवा में दुर्गंध का होना, हवा में जो इम्प्योर हवा है, अशुद्ध हवा है, उसके कारण हैजा होता है। ये भी पता नहीं था कि ये मलमूत्र का पानी में मिलना और खान पान में पहुँचने इसके कारण होता है। इसको लेकर के डॉक्टरों के बीच में, शोधकर्ताओं के बीच में काफी समय तक खींचतान चलती रही। कुछ डॉक्टरों ने, कुछ शोधकर्ताओं ने इसको लंदन में ये देखा कि क्यों खास करके नदी के पास रहने वाले लोगों, टेम्स नदी के पास रहने वाले लोगों में ही ये फैलता है, क्यों कुछ खास लोगों में जो संपन्न इलाकों में रहते हैं उनके बीच क्यों नहीं पहुँचता।
इसी तरह से यूरोप के फ्रांस में लोगों ने देखा। तो धीरे धीरे ये समझ आने लगी और मध्ययुगीन यूरोप में जो हैजा फैला, मैं ये तो 19वीं सदी की बात कर रहा था, लेकिन हैजा एकमात्र ऐसी बड़ी महामारी है जो दुनिया के इतिहास में कई बार आई, कई शताब्दियों में कई बार आती रही, उसके वेव्स आते रहे। और मध्ययुगीन यूरोप में जब हैजा पहुँचा और फैला, उसके पीछे एक बड़ी वजह यही जो व्यापार था, जो जहाजी आते थे भारत और इस तरह के इलाकों से होते हुए यूरोप में और यूरोप से भारत की तरफ़ जाते थे, दुनिया के और देशों की तरफ़ जाते थे, उसमें ये एक बड़ी वजह यह भी माना जाता है कि जो साफ़ सफ़ाई को लेकर के रवैया था उस समय यूरोप में और अमेरिका में, वो रवैया बहुत साफ़ नहीं था। उसमें साफ़ सफ़ाई पर कोई ज़ोर नहीं था। ऐस बहुत लोग ये भी मानते हैं, बहुत सारे समाज वैज्ञानिक कि उस समय ईसाई धर्म की भी इसमें खास भूमिका थी, जिसमें साफ़ सफ़ाई के कोई बहुत खास निर्देश नहीं थे और जिसके कारण सफ़ाई को कोई ज़रूरी नहीं समझा जाता था। शरीर की दुर्गंध को जमा, दूर करने के लिए लोग इत्र आदि छिड़क लेते थे। नहाना और हाथ धोना कोई व्यवहार का हिस्सा नहीं था। इंसानी मल को सुखा करके पाउडरट्टी बनाते थे और उसके उर्वरक के रूप में उसका इस्तेमाल किया जाता था। तो एक तरह से कुत्ते से लेकर पालतू जानवरों के मल मूत्र और जानवरों के फार्म से निकलने वाले मल मूत्र में भी कई रोगाणु और विषाणु मौजूद होते हैं। उन सब का आ, आ, खाने पीने की चीज़ों में पानी में पहुँचने की संभावनाएँ थी, आशंकाएँ थी और उन सब के ज़रिए हैजा ये फैला। बहुत बार जब हम अब देखते हैं तो एक तरह से रोगाणुओं को, रोगाणुओं के अंदर जो पैथोजेंस हैं, उन पैथोजेंस के अंदर खुद को बदलने और और पहले की तुलना में और अपने को घातक बनाने या जहरीला या विषैला बनाने की एक वजह यह है कि जो विषाणुओं का या पैथोजेंस का की जो जीन्स होते हैं, वो इंसानों की तरह वर्टिकल नहीं है, बल्कि हॉरिजेंटल होते हैं, क्षैतिजकीय होते हैं। और गंदगी और मल मूत्र से भरी जगहों में विषाणुओं के एक दूसरे से मिलने में भी, जो अलग अलग बीमारियों के विषाणु हैं, वो एक दूसरे से मिलकर के उनमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन की भी आशंकाएँ होती हैं और वो बहुत मुफीद जगह हैं ये गंदगियाँ, जो गंदगी की जगह हैं। इन्हीं जगहों में से एक रोगाणु के जीन में दूसरे रोगाणु के जीन का मिलना और उसका और अधिक विषैला स्ट्रेन सामने आने का कारण भी बनता है। ये कूड़ा और गंदगी सिर्फ़ एक लक्षण है, बीमारी सबसे बड़ी थी उस दौर में, उसको हम कह सकते हैं भीड़।
और भीड़ का मतलब हम ये कह रहे हैं कि जो लोग स्लम में रहते थे, 1800 से 1850 के बीच यूरोप के कई शहरों की आबादी दो गुने से तीन गुनी तक बढ़ गई। 1830 से 60 के बीच अमेरिका की शहरी आबादी पाँच गुना बढ़ी थी। स्लम्स और झुग्गी बस्तियों में बड़े पैमाने पर लोग रहते थे। और ये जो स्लम्स थे, ये जो झुग्गियाँ थीं, ये मौत के घर बन गए, क्योंकि भारी भीड़ के बीच बीमारियाँ बहुत आसानी से संक्रमित होती थी, लोग संक्रमित होते थे और उसके कारण मौतें ज़्यादा होती थी, लोग बहुत बदतर परिस्थितियों में रहते थे। एक एक कमरे में पंद्रह पंद्रह सोलह लोग न्यूयॉर्क में रहते थे। आप कल्पना कर सकते हैं आज के न्यूयॉर्क में और उस दौर के न्यूयॉर्क में। उस समय और जैसा मैंने कहा कि हर महामारी आती है तो अपने दौर को बदलती है, बहुत कुछ बदलाव दे करके जाती है। यूरोप ने, अमेरिका ने हैजा से लड़ते हुए ये सीखा कि अगर आप साफ़ सुथरा नहीं रहेंगे, सैनिटेशन की व्यवस्था नहीं करेंगे, पानी को मल मूत्र से दूर नहीं रखेंगे और पानी की एक साफ़ पीने की व्यवस्था नहीं करेंगे, घरों के डिज़ाइन नहीं बदलेंगे। मैं आपको बताऊँ, प्लेग जब आया और प्लेग के बारे में धीरे धीरे ये आया कि जो कच्चे घर हैं जहाँ चूहे आ सकते हैं, रैट फ्लीज आ सकती हैं, जिनके ज़रिए वो प्लेग फैलता है, तो घरों में चूहे कैसे ना आए, रैट फ्लीज कैसे ना आए, उसके लिए घरों के डिज़ाइन में बदलाव हुए। जो हम आज ये एक तरह से मल के निपटान की जो हमने सैनिटेशन की व्यवस्था की है, सीवरेज की व्यवस्था की है, ये सब इन महामारियों के बाद के हुए बदलाव हैं, उसने जिसने आम जनजीवन में बहुत बदलाव लाया। एवियन इन्फ्लुएंजा के बारे में आप सब लोगों ने सुना होगा, जिसको कई बार एच फाइव एन वन जो अभी एक जूनोटिक वायरस है, वो धीरे धीरे खुद को बदल करके और इंसानों को संक्रमित करने के लिए खुद को अपने को तैयार कर रहा है। कई बार उसके कई स्ट्रेन दिखे हैं, वैज्ञानिकों के मुताबिक अब तक उसकी दस वंशावलियाँ दिख गई हैं इस तरह के। और मैं आपको बताऊँ कि ये जो Mahamariyan हैं, जब वो आती हैं तो उनके सबक क्या हैं, उनके सबक के बारे में भी चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। और वो सबक ये है जिसमें जिसके बारे में मैं ये कहना चाहता हूँ कि हर बीमारी अपने साथ कुछ सबक लेके आती है। और सबक ये थी, इन महामारियों का सबक ये था कि इंसानों को अपने रहने के, रहन सहन के तौर तरीकों में बदलाव करना पड़ेगा, साफ़ सफ़ाई करनी पड़ेगी, सैनिटेशन पर ध्यान देना पड़ेगा, मकानों की डिज़ाइन को बदलना पड़ेगा। वो बदलाव हुए। इसके साथ साथ ये भी बात सामने आई कि इन महामारियों को फैलाने में, उनको बढ़ाने में कई बार इंसानी लालच ने भी बहुत बड़ी भूमिका निभाई। मैं यहाँ एक ज़िक्र करना चाहता हूँ, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, जो आज दुनिया का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट बैंक है, जेपी मॉर्गन चेज।
ये मूल रूप से एक ऐतिहासिक कंपनी है जिस, जिसकी जो मूल ऐतिहासिक कंपनी थी उसका नाम था मैनहट्टन बैंक, जिसको न्यूयॉर्क में साफ पानी मुहैया कराने का ठेका मिला था उस दौर में, 19वीं शताब्दी में, और जिसने मुनाफे के लालच में उस लाइसेंस का इस्तेमाल करके उसको न सिर्फ बैंक बना लिया बल्कि 50 सालों से अधिक समय तक न्यूयॉर्क को शिकायत, तमाम लोगों की शिकायतों के बावजूद, पब्लिक की तमाम शिकायतों के बावजूद मलमूत्र युक्त गंदा पानी सप्लाई करते रहे। और फिर 1832 और 49 में दो बार जब न्यूयॉर्क में हैजा फैला तो उसके लिए सबसे बड़ी जिम्मेदार मैनहट्टन बैंक को माना जाता, जिसके पास पानी सप्लाई की का जिम्मा था। वही मैनहट्टन बैंक आज जेपी मॉर्गन चेज नाम का दुनिया का सबसे बड़े बैंकों, इन्वेस्टमेंट बैंक्स में एक है। आ, ये जो लालच है, ये लालच कई बार महामारियों के दौरान दिखी है, जिसको कहते हैं कि Mahamariyan मनुष्य के अंदर की सर्वश्रेष्ठ, जो उसके सबसे बेहतरीन गुण हैं, उनको भी सामने लाते हैं और उसका जो सबसे बदतर रूप है उसको भी सामने लाते हैं। इन स, ये सबसे बड़ा महामारियों का सबक है। पिछली महामारियों ने ये बताया, चाहे वो प्लेग रहा हो, चाहे वो हैजा रहा हो, चाहे वो इन्फ्लुएंजा रहा हो, और चाहे अब वो COVID 19 है। इसने ये दिखाया कि इस दौर में कई बार इंसान का जो सबसे बदतर रूप है, उसका जो अवसरवादी रूप है, वो दिखाई पड़ता है। और कई बार यह भी दिखाई पड़ता है कि उसमें जो उदात्त गुण है, उसकी जो उदात्तता है, जो उसके, उसका जो सबसे बेहतरीन रूप है, जो लोगों की मदद करने का रूप है, वो भी खुल करके सामने आता है। और मैंने जैसा कि आपको मैनहट्टन बैंक के बारे में बताया, उसी तरह से मैं आपको कहना चाहता हूँ कि कई बार इन महामारियों के दौरान दवा कंपनियाँ इसे अपने मुनाफे के एक मौके के रूप में देखने लगती हैं। कई बार टीका बनाने वाली कंपनियाँ इसको एक मुनाफे के दौर के तौर पर देखने लगती हैं। ये एक बड़ी चिंता की बात है, ये एक सबक है। और ये सबक इस लिहाज से भी है कि जब जब ये इस तरह की Mahamariyan आई तो आमतौर पर यह देखा गया है कि जो महामारी जब आती है तो उसके साथ-साथ एक नफरत की भी महामारी आती है। वो नफरत की महामारी क्या है? आमतौर पर युद्ध और प्राकृतिक आपदाएँ के, के दौरान के विपरीत जो Mahamariyan हैं उनको जो फैलाने वाले रोगाणु हैं वो लोगों को जोड़ते नहीं हैं, बल्कि उनके बीच जो मनोवैज्ञानिक प्रभाव पैदा होता है उन रोगाणुओं के कारण और लोगों की हो रही मौतों के कारण, उसमें उनके अंदर यह आशंका फैलने लगती है कि ये जो दूसरा व्यक्ति है उसके कारण मैं इन्फेक्ट हो सकता हूं, उसके कारण मुझे नुकसान हो सकता है, और इसके कारण आपस में बंटवारा होने लगता है। जैसे रोगाणु हमारे शरीर को नष्ट करते हैं, उसी तरह से वो सामाजिक संबंधों को भी कई बार नष्ट कर देते हैं। और यही मानवता की परीक्षा की घड़ी होती है। इस मानवता की परीक्षा की घड़ी में अगर इंसान खुद को खड़ा करता है, और जैसा कि हमने देखा है पिछली महामारियों में डॉक्टरों ने, नर्सों ने, बहुत सारे ऐसे लोगों ने, अगर आप अल्बेयर कामू का उपन्यास प्लेग पढ़िए, प्लेग में इसकी कहानी है। एक ब्रिटेन के पास, ब्रिटेन में एक एक छोटा सा गाँव है ईम, वहाँ के नागरिकों ने जब वहाँ प्लेग आया तो उन्होंने ये तय किया कि अगर हम बाहर दूसरे गाँव में जाएँगे तो ये प्लेग फैल सकता है। वो सब लोग एक गाँव में बंद होकर के रहे और पूरा गाँव साफ हो गया। ये एक तरह से सैक्रिफाइस का या कहें कि कुर्बानी का, त्याग का एक बहुत बड़ा उदाहरण था। ऐसे भी उदाहरण दिखाई पड़ते हैं, लेकिन यह भी दिखाई पड़ता है कि कई बार वो हमारे सामाजिक संबंधों को तार-तार कर देता है। महामारी के दौरान, पिछली महामारियों के दौरान भी कई बार ऐसा मामले आए जब नफरत की महामारी फैलने लगती है। इतिहास में ये कई बार हो चुका है जब एक तरह से घृणा उसके नाम पर नफरत फैलाई जाने लगती है किसी दूसरे समुदाय को, स्थानीय लोगों को, बाहरी लोगों को, खास करके प्रवासियों को, आप्रवासियों को निशाना बनाया जाने लगता है। ये पाया गया कि प्लेग के समय में यूरोप में यहूदियों को निशाना बनाया गया। एक तरह से दूसरों पर दोष मढ़ने का मनोविज्ञान बहुत काम करने लगता है। खुद की जो शक्तिहीनता है, डर है, असहायता है, वो हम दूसरों पर थोप कर अपने की ताकत का महसूस करते हैं। डॉक्टरों को, धर्म उपदेशकों को निशाना बनाया गया। 1832 के हैजे के समय लंदन से लेकर मैड्रिड तक अफवाहें फैलाई गईं। डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों को निशाना बनाया गया। धार्मिक समूहों के लोगों की हत्याएँ हुई, चर्चों पर पत्थर फेंके गए, यहूदियों को निशाना बनाया गया, क्योंकि उनको लगता था कि इनके कारण ये फैला है। हमें लगता है कि ये बहुत बड़ा सबक है कि एक तो लालच से निपटना, एक मनुष्य के जो बदतर रूप है उससे निपटना, लोगों के अंदर उदात्त भावना को पैदा करना, ये बहुत बड़ी चीज है। महामारियों ने सिखाया कि हमें उनसे निपटने की एक सामूहिकता, मिलकर के उससे लड़ना है, मिलकर के उसके, उसको तोड़ने के लिए, उसको पराजित करने के लिए काम करना है। ये जो भाव था, दुनिया के कई देशों ने इसके जरिए महामारियों को पराजित किया। दुनिया के कई देशों ने, खास करके वैज्ञानिकों ने अपना जीवन उसमें लगा दिया। कई वैज्ञानिकों ने टीके का परीक्षण अपने ऊपर किया, ये देखने के लिए कि ये टीका, क्योंकि कोई उसको लेने को तैयार नहीं था। कई वैज्ञानिकों को इसके कारण डॉक्टरों को लोगों के गुस्से का निशाना बनना पड़ा, क्योंकि उस समय मियास्मा माना जाता था कि क्यों, क्योंकि ये अशुद्ध और हवा से ये फैलता है, और उन्होंने उसको चुनौती दी तो उसको स्वीकार करने के लिए लोग तैयार नहीं थे, उनको अपमानित किया गया।
लेकिन ये हमारे सामने ये एक बहुत बड़ा सबक ये है कि हम इस बात को समझें, और ये बात बार-बार ये आ रही है, इस, इस दौरान भी आ रही है कि ये जो वायरसेस हैं, ये जो इनके जो नए पैथोजेंस आ रहे हैं, वो क्यों आ रहे हैं? उसके पीछे एक बड़ी वजह यह है कि जो हम पर्यावरण को नुकसान पहुँचा रहे हैं, जो ग्लोबल वार्मिंग है, जो एक तरह से धरती का तापमान बढ़ रहा है, हम एक तरह से जंगलों को काट करके उनके और नजदीक जा रहे हैं, जो जानवर हैं, पशु हैं, कीट कीटाणु हैं, उनके साथ हमारा नजदीकी संपर्क लगातार बढ़ रहा है। जो कल तक हमसे दूर थे, आज हम उनसे और नजदीक और नजदीक पहुँच रहे हैं, और इसके कारण कोई भी एक वायरस किसी भी इस एक तरह के जानवर से उछल करके हमारे शरीर में आ सकता है। जैसे COVID 19 के बारे में यह कहा जाता है कि ये वुहान शहर के वेट मार्केट से, जहाँ पर एक तरह से एक्सोटिक जीव जंतुओं को बेचा जाता है, खरीद बिक्री होती है, उनको खाया जाता है, उसके कारण ये फैला। वहाँ से वो उछल करके वायरस मनुष्य के अंदर पहुँचा और एक मनुष्य के अंदर पहुँचने के बाद वो पूरे शहर को, और फिर शहर से हम जानते हैं कि किस तरह से उसने चीन और पूरी दुनिया को एक तरह से परेशान कर दिया, एक तरह से तबाह किया, और दुनिया भर में अर्थव्यवस्थाएँ किस तरह से इस झटके का शिकार हुई हैं, किस तरह से लाखों लोग उससे मारे गए हैं। ये हमारे सामने बताता है कि जो पर्यावरण है और जो हम एक तरह से जीव जंतुओं के दुनिया में जो प्रवेश कर रहे हैं, वो हमारे लिए किस तरह से खतरनाक हो सकती हैं, क्योंकि वायरसेस पर अभी हम कोई कंट्रोल नहीं कर सकते। वायरसेस में अपने को बदलने की, इनको अपने नए स्ट्रेन पैदा करने की जो क्षमताएँ हैं, उसको हम अभी कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। कई ऐसी, सिर्फ यही नहीं, मैं तो ये कहूँगा कि इस समय हम एक ऐसी और साइलेंट किस्म की महामारी से गुजर रहे हैं जिसमें बहुत सारी बीमारियों की की जो दवाई खोजी गई, खास करके बैक्टीरिया की के मुकाबले के लिए जो पेनिसिलिन का आविष्कार हुआ और उसके कारण जो एंटीबायोटिक्स आई, उसके मिसयूज के कारण, उसका दुरुपयोग करने के कारण कई जो इस तरह की बीमारियाँ हैं, उनके जो विषाणु हैं, वो अपने को बदल करके वो एंटीबायोटिक्स को, को लेकर के भी एक तरह से उस, उसके मुकाबले में आ गए हैं। उस पर उनका कोई, उनका, उन पर कोई असर नहीं पड़ रहा है इन इन दवाओं का। एक तरह से उससे भी वो आ, अपने को अलग करने में कामयाब हो गए हैं। ये एक नए तरह की महामारी हमारे आसपास फैल रही है। तो हमें ये जो सबक है, वो सबक ये है कि हमें पर्यावरण को, अपनी धरती को जो गर्म हो रही है, इसको बचाने में किस तरह से रो अपनी भूमिका निभाएँ। ये भी इसके साथ एक बड़ा सवाल है, जन स्वास्थ्य का सवाल, पब्लिक हेल्थ का सवाल। ये एक बहुत बड़ा सबक है जब दुनिया ने इन महामारियों से निपटने के लिए बड़े पैमाने पर स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार में, उसको स्वास्थ्य सुविधाओं को लोगों का अधिकार बनाने में, एक तरह से चिकित्सा विज्ञान में भारी पैमाने पर निवेश करने में और इन बीमारियों से लड़ने के लिए दवाएँ खोजने में, टीके खोजने में निवेश किया। उसका नतीजा यह हुआ कि पिछली शताब्दी को हमने एक तरह से महामारियों से काफी हद तक मुक्त रखा। ऐसा नहीं कि महामारियाँ खत्म हो गई, लेकिन महामारियों को काफी हद तक हम नियंत्रित करने में कामयाब हुए। एक बात और भी बहुत महत्वपूर्ण है कि पिछली महामारियाँ हमें ये सबक देती हैं और ये महामारी भी जो अभी चल रही है, इस महामारी ने भी एक सबक दिया है, दुनिया को दिया है, और वो ये है कि आपके यहाँ जब कोई महामारी फैले तो आप उसको छिपाइए मत, उसको दबाने की कोशिश मत करिए। अगर आप उसको दबाएँगे, जैसा कि वुहान में हुआ, जैसे कि चीन की सरकार ने करने की कोशिश की, उसको छुपाने और दबाने की कोशिश की, जिसका नतीजा यह हुआ कि न सिर्फ वो वुहान, बल्कि वुहान से बाहर खुद चीन के अंदर कई शहरों में फैला, बल्कि पूरी दुनिया में वो फैल गया और पूरी दुनिया के लिए उसने एक बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी। लाखों लोगों को की मौत हुई है, करोड़ों लोग उसके कारण संक्रमण के शिकार हुए हैं, पूरी एक तरह से सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा गई है, पूरी दुनिया में अर्थव्यवस्थाएँ चरमरा गई हैं। तो ये बताती है कि इसको छिपाइए मत। अतीत में भी कई बार छिपाने की कोशिश हुई, उसको दबाने की कोशिश हुई। और यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, जैसा मैंने आपसे कहा कि कई बार किसी को एक तरह से जिम्मेदार बता दिया जाता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि एक जमाने में खास करके यूरोप में हैजा के लिए भारत को जिम्मेदार माना जाता था कि भारत में खास करके कोलकाता और उसके आसपास के शहरों से निकल करके हैजा यूरोप तक पहुँचा और इसके कारण हैजा पूरे यूरोप और फिर अमेरिका तक पहुँचा। भारत के लिए उसको जिम्मेदार ठहराया जाता था। खास करके न सिर्फ भारत बल्कि जो एक तरह से तीर्थ यात्री थे, उन तीर्थ यात्रियों को जो मक्का जाते थे या भारत में तीर्थ यात्राएँ करते थे, उनको जिम्मेदार ठहराया जाता था यूरोप में। तो किसी एक देश को, किसी एक समाज को महामारियों के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है, किसी एक धर्म के लोगों को उसके लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है। ये एक सामूहिक चुनौती है और दुनिया ने इस सामूहिक चुनौती से निपटना सीखा। ये ये 19वीं से लेकर 20वीं शताब्दी के बीच ही कई ऐसे आ, आ, सम्मेलन हुए जो डॉक्टरों के, सैनिटेशन वर्कर्स के, पॉलिसी मेकर्स के, कि इनको निपटने के लिए क्या किया जाए। और उन्हीं सम्मेलनों की कतार में आगे चल करके वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का गठन हुआ, विश्व स्वास्थ्य संगठन का गठन हुआ। और विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि इन महामारियों के बारे में पूर्व चेतावनी देना, उससे निपटने के, के लिए एक तरह से अर्ली वार्निंग का सिस्टम डेवलप करना। कई बार इस बार हमने ये देखा कि अर्ली वार्निंग सिस्टम काम नहीं कर पाई, क्योंकि इसमें एक देश की सरकार को जिस तरह से प्रोएक्टिवली इस मामले में सतर्क होकर के करना चाहिए था, उन्होंने नहीं किया और उसकी कीमत पूरी दुनिया को चुकानी पड़ी। तो ये एक बहुत बड़ा सबक है कि किसी भी देश के किसी भी हिस्से में इस तरह की कोई वायरस जनित या कोई और बड़ी इस तरह की महामारी पैदा हो तो उसको छुपाइए मत, उसको दबाइए मत, बल्कि उसको लोगों के सामने ले आइए और लोगों को जागरूक करिए। इस महामारी का एक सबक और भी है, और सिर्फ इस महामारी का नहीं, पिछली महामारियों का यह सबक है कि जब भी Mahamariyan आई हैं तो महामारियों की सबसे ज्यादा मार गरीबों पर पड़ी है, कमजोर लोगों पर पड़ी है, क्योंकि वो उनका शरीर उसके लिए तैयार नहीं था कि इन महामारियों के प्रहार को वो झेल पाता। उनकी इम्यूनिटी इतनी मजबूत नहीं थी, उनके शारीरिक स्वास्थ्य इतना मजबूत नहीं था। वो ये Mahamariyan एक तरह से असमानता और विषमता को भी हमारे सामने दिखाती हैं, और हमने इस बार भी दुनिया भर में देखा COVID 19 के दौरान भी ये विषमता उभर करके सामने आई है। तो इस विषमता का ये ये भी एक बहुत बड़ा सबक है महामारियों का कि जिन देशों में भी और जिन समाजों में भी ज्यादा महामारी विषमताएं होंगी, जिन शहरों में एक तरह से स्लम ज्यादा होंगे, लोग भीड़ में रहेंगे, इकट्ठा रहेंगे, वहां पर इस तरह की Mahamariyan ज्यादा फैलेंगी। ये एक बहुत बड़ी चुनौती है, और ये चुनौती इस लिहाज से है कि हमारे पॉलिसी मेकर्स को अपने को इन शहरों के डिजाइन को, इन शहरों के निर्माण को, इनमें जो स्लम्स हैं उनको एक तरह से जो सामाजिक और आर्थिक विषमता को दिखाते हैं उनको हम कैसे ठीक करें, लोगों के जीवन स्तर को कैसे बेहतर करें, लोगों को ए, एक खान पान के मामले में उनको एक स्वस्थ भोजन, न्यूट्रिशियस भोजन कैसे मिले, क्योंकि जब कुपोषण के शिकार लोग होंगे तो शायद बीमारियों का, महामारियों का मुकाबला नहीं कर सकते। जैसा हमने देखा था 1918 में जब इन्फ्लुएंजा भारत में आया और सूखा भी पड़ा, उसके कारण बहुत सारे लोग मारे गए, ज्यादा लोग मारे गए, ज्यादातर समाज वैज्ञानिकों और चिकित्सा विज्ञानियों का अब ये मानना है। तो ये बताता है। अब मैं आपसे आने वाली चुनौतियों के बारे में कुछ बात करना चाहता हूं संक्षेप में। मेरा ये कहना है कि आने वाले समय में जो सबसे बड़ी चुनौती है वो ये है कि जन स्वास्थ्य पर हमें सबसे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। जन स्वास्थ्य यानी एक तरह से स्वास्थ्य का अधिकार हर नागरिक का अधिकार है। इस महामारी ने दिखाया कि स्वास्थ्य को भी हमें एक बड़ा मुद्दा मानना पड़ेगा। जैसे शिक्षा एक बहुत बड़ा मुद्दा है, वैसे ही जन स्वास्थ्य एक बड़ा मुद्दा है। अगर इस बार के महामारी ने यह दिखाया कि किस तरह से देश में स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी है, ये जब बावजूद इसके कि पिछले सौ सालों में भारत में भी स्वास्थ्य के मामले में, अस्पतालों के नेटवर्क के मामले में, डॉक्टरों की उपलब्धता के मामले में बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है, बहुत तरक्की हुई है, बहुत विकास हुआ है। इसका इसी का नतीजा यह है कि जहाँ 19वीं सदी में हम, हमारे एक आम भारतीय 25 वसंत भी नहीं देख पाता था, आज यहाँ पैंसठ वसंत वो देख सकता है। एक आम भारतीय की औसत आयु पैंसठ साल से ऊपर हो चुकी है। बावजूद इसके दुनिया के और देशों की तुलना में अगर हम देखें तो आज हमें बहुत आगे जाने की ज़रूरत है। तो ये एक बहुत बड़ी जो चुनौती है कि आने वाले समय में स्वास्थ्य में और खास करके पब्लिक हेल्थ में सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं को मज़बूत करने में, उसको आगे बढ़ाने में हमें ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा, उनको मज़बूत करना पड़ेगा। इस बार के आर्थिक सर्वेक्षण ने भी ये बात को कहा है, उसमें एक पूरा चैप्टर हेल्थ पर है, जिसमें उन्होंने कहा है कि भारत में भी आज ये समय आ गया है, इस महामारी ने हमें बताया है कि हमें कम से कम अपने जीडीपी का ढाई से तीन फ़ीसदी स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करना पड़ेगा, पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मज़बूत करना पड़ेगा। आज भारत में जो स्वास्थ्य सेवाएँ हैं उसमें एक आम नागरिक को, जिसको हम आउट ऑफ़ पॉकेट खर्च कहते हैं, यानी कि जो एक रुपया स्वास्थ्य पर खर्च होता है उसमें से पैंसठ पैसा हर भारतीय को खर्च करना पड़ता है, अपनी पॉकेट से खर्च करना पड़ता है। एक तरह से भारत में जो चिकित्सा व्यवस्था है वो काफी हद तक प्राइवेटाइज्ड हो गई है। ये इस इस महामारी ने ये बताया और जिसके बारे में आर्थिक सर्वेक्षण ने भी कहा है। आर्थिक सर्वेक्षण ने कहा है कि इसको बढ़ाए जाने की ज़रूरत है ताकि जो आउट ऑफ़ पॉकेट एक्सपेंसेस हैं, जो खर्च है, जो हर व्यक्ति को खर्च करना पड़ता है और कई बार इस तरह की बीमारियों पर खर्च करने के कारण लोग गरीबी रेखा के नीचे चले जाते हैं, उनको अपने खेत बेचने पड़ते हैं, उनको अपना जेवर बेचना पड़ता है, अपने घर की जमा पूंजी निकालनी पड़ती है, कर्ज लेना पड़ता है, लोग कर्ज में डूब जाते हैं। तो इकोनॉमिक सर्वे कह रहा है कि इसको घटा करके अगर हमने ढाई से तीन फ़ीसदी जीडीपी का स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करना शुरू किया, तब ये जो आउट ऑफ़ पॉकेट एक्सपेंस है वो पैंसठ पैसे से घट करके पैंतीस पैसे या तीस पैसे तक आ पाएगा। ये बहुत ज़रूरी है। मुझे लगता है कि आने वाले समय में अगले दस सालों में ये हमारी सबसे बड़ी चुनौती है हमारे देश की सरकार के सामने, नागरिक समाज के सामने, कि कैसे स्वास्थ्य सुविधाओं को मज़बूत किया जाए। दूसरी सबसे बड़ी चुनौती यह है कि हम चिकित्सा विज्ञान में और विज्ञान में किस तरह से शोध में खास करके ज़्यादा से ज़्यादा निवेश करें आने वाली बीमारियों, क्योंकि ये जो COVID 19 है इसने ये बता दिया कि वायरसेस जाने वाले नहीं हैं, वो हमारे आसपास हैं और कभी भी कोई वायरस इस तरह की बड़ी महामारी का कारण बन सकता है। किसी भी जानवर से, किसी भी जीव से उछल करके वो मनुष्य में प्रवेश कर सकता है और वो मनुष्य फिर वो लाखों करोड़ों लोगों में पहुँचा सकता है।
तो हमें चिकित्सा विज्ञान पर बहुत खर्च करने की और खास करके शोध में बहुत खर्च करने की ज़रूरत है, ताकि हम अपने को उसके लिए तैयार कर सकें। इस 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 दौर ने दिखाया कि एक तरह से आप देखें तो वैक्सीन के लिए मारामारी मची हुई थी। दुनिया के कई विकसित देश, अमेरिका और यूरोप में झगड़ा चलने लगा, जर्मनी और ब्रिटेन में झगड़ा चलने लगा, यूरोप और ब्रिटेन में झगड़ा होने लगा कि कौन सबसे पहले ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन हासिल करेगा। हमने भारत दुनिया की एक तरह से फार्मास्यूटिकल हब है, दवाओं उद्योग का एक केंद्र है। आ, हम एक इस मामले में बहुत भाग्यशाली हैं कि हमारे यहाँ वैक्सीन बनाने वाली इतनी बड़ी कंपनियाँ हैं, लेकिन हमें सार्वजनिक क्षेत्र में भी वैक्सीन बनाने पर और शोध करने पर खर्च बढ़ाना पड़ेगा ताकि आने वाली चुनौतियों के लिए और खास करके टीके के बारे में या वैक्सीन के बारे में मैं ये कहना चाहता हूँ कि दुनिया की कई बड़ी महामारियों को खत्म करने में इस वैक्सीन ने बहुत बड़ा रोल किया है। हम सब लोगों को अपने बचपन की याद होगी, आपको भी याद होगी। आ, मुझे अपने बचपन की स्कूल की याद है जब हमें टीका लगाया गया था। उस टीके ने शायद हम सब लोगों की उम्र बढ़ाई है। जिस जिसको मैंने कहा कि पहले उन्नीसवीं शताब्दी में घर में पाँच साल के दस साल के बच्चों की गिनती नहीं होती थी परिवार के सदस्य के बतौर, जब तक उसको एक बार चेचक ना हो जाए और चेचक होने के बाद उसके अंदर इम्यूनिटी न डेवलप हो जाए और उसमें उसकी जान बच जाए, तब लोग मानते थे कि अब ये बच्चा जीवित रह सकता है। आज वहाँ से चलकर के हम यहाँ पहुँचे हैं तो मुझे लगता है कि हमें वैक्सीन डेवलपमेंट पर पैसा खर्च करना चाहिए। वो इसलिए भी खर्च करना चाहिए क्योंकि बड़ी दवा की कंपनियाँ उस पर खर्च नहीं करना चाहती। वो इसलिए नहीं खर्च करना चाहती कि एक वैक्सीन को डेवलप करने में करोड़ों डॉलर खर्च होते हैं और वो करोड़ों डॉलर वैक्सीन की कीमत कम होने के कारण उनको नहीं मिलता या वो ज़्यादा समय में मिलता है, तो इसलिए वो उस पर खर्च नहीं करना चाहती। या कुछ बीमारियों की उनको ये आशंका रहती है कि ये कोई परमानेंट बीमारी नहीं है, इसलिए इस पर हम क्यों खर्च करें, तो इसमें सरकारों को ही आना आगे आना पड़ेगा। तीसरी चीज जो ये है, हमें इस महामारी ने सिखाया और चुनौती दी कि आने वाले समय में जब भी Mahamariyan आए तो हमें एकजुट रहने की जरूरत, हमें मिल करके उससे लड़ने की जरूरत है। नफरत फैलाना, एक दूसरे समुदाय को जिम्मेदार ठहराना, प्रवासियों को जिम्मेदार ठहराना, ये मुझे लगता है कि महामारी से निपटने का तरीका नहीं है। पिछली महामारियों और दुनिया भर की महामारियों ने हमें सिखाया है कि लोग इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, बल्कि वो तो खुद भी उसके भुक्तभोगी हैं। और चौथी चीज हमें चुनौती के रूप में याद रखनी पड़ेगी, वो है अंतरराष्ट्रीय सहयोग। Mahamariyan, जैसा कि हम सब जानते हैं, किसी एक सीमा के अंदर बंद नहीं है, किसी सीमा को वो नहीं, किसी राष्ट्रीय सीमा को नहीं मानती। वायरस किसी राष्ट्रीय सीमा को नहीं मानता, और अगर वायरस से मुकाबला करना है तो दुनिया के सभी देशों को इकट्ठा होना पड़ेगा। दुनिया की जो शोध संस्थाएँ हैं, दुनिया की जो यूनिवर्सिटीज हैं, उनको मिल करके काम करना पड़ेगा, मिल करके उसके एक सहयोग करना पड़ेगा और जो इस तरह के कई सहयोगी संगठन हैं दुनिया भर में जो इस दिशा में काम करते हैं, शोध करते हैं, उनको मिल करके, खास करके जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं, उन पब्लिक यूनिवर्सिटीज को अपना नेटवर्क मजबूत करना पड़ेगा, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ाना पड़ेगा। क्योंकि एक बात याद रखिए कि ये जो टीका टीकाकरण शुरू हुआ है, दुनिया के किसी भी एक गरीब देश में कोई भी अगर टीके से वंचित रह गया और संक्रमित रह गया तो ये महामारी दोबारा लौट के आ सकती है। इसलिए किसी को भी छोड़ा नहीं जा सकता और ये बिना अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के संभव नहीं है। इसलिए इस समय वैक्सीन राष्ट्रवाद की नहीं, वैक्सीन अंतर्राष्ट्रीयवाद की जरूरत है, सहयोग की जरूरत है। और चौथी चीज, इस मामले में भारत बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है दुनिया भर में वैक्सीन को पहुंचाने में, खास करके गरीब और विकासशील देशों तक ले जाने में। और यहाँ एक बात हमें और भी ध्यान रखना पड़ेगा, भविष्य की चुनौती है, जो दवा उद्योग है उस दवा उद्योग का रेगुलेशन भी हमें मजबूत करना पड़ेगा। हमें पीपुल्स वैक्सीन के लिए काम करना पड़ेगा, लोगों की वैक्सीन के लिए काम करना पड़ेगा और इसमें नागरिक संगठनों की, यूनिवर्सिटीज की, राष्ट्रीय सरकारों की और राष्ट्रीय सरकारों के बीच सहयोग की बहुत बड़ी भूमिका होगी। भविष्य की एक चुनौती और बहुत बड़ी चुनौती यह भी है कि हमें अपने पर्यावरण को, COVID 19 के समय जब लॉकडाउन लगा तब लोगों ने पहली बार अपनी नदियों को साफ होते हुए देखा, जब लोगों ने नीले आसमान को देखा, चिड़ियों की चहचहाट सुनी। आज मुझे लगता है कि ये जो पर्यावरण है और खास करके जो ग्लोबल वार्मिंग का सवाल है, जिसके कारण ये वायरस उन जंगलों से निकल करके, उन जीवों से निकल के मनुष्यों तक पहुंच रहे हैं, इस सवाल पर भी हमें गौर करना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि इसको हम कैसे नियंत्रित करें। तो ये मुझे लगता है कि ये आने वाले समय की चुनौतियां हैं और इन चुनौतियों से निपटने के लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। भारत की भी इसमें एक बहुत बड़ी भूमिका है। विकासशील देशों के एक नेता के तौर पर, नेता के नेता राष्ट्र के तौर पर हमें इस समय दुनिया भर के, खास करके गरीब और विकासशील देशों के साथ खड़े होने की जरूरत है, उनकी मदद करने की जरूरत है। और मुझे लगता है कि इसके जरिए जो हम BANARAS HINDU VISHWAVIDYALAYA आज जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं और BANARAS HINDU VISHWAVIDYALAYA का 105वां साल ये हम मना रहे हैं, इस मौके पर मुझे ये कहते हुए बहुत गर्व हो रहा है, बहुत खुशी हो रही है कि इस मौके पर हम ये कर सकते हैं। BANARAS HINDU VISHWAVIDYALAYA का जो आदर्श है, उस आदर्श के मुताबिक दुनिया भर के लोगों की मदद के लिए, खास करके महामारियों से निपटने के लिए, मनुष्य के अंदर के उदात्त भाव को निकालने के लिए, जो, जो तीनों लोकों से न्यारी काशी में जो ज्ञान का एक तरह से राजधानी है, उस राजधानी में हमें इस तरह के विचारों को आगे बढ़ाएं ताकि महामारियों से निपटने के लिए खुद न सिर्फ हम अपने अपने भारतीय नागरिक समाज को, अपने देश के अंदर के लोगों की उदात्त भावनाओं को आगे बढ़ा सकें, बल्कि दुनिया भर में एक नया संदेश ले जा सकें। मैं अपनी बात को यहीं खत्म करना चाहूँगा। मैं अपने अपेक्षित समय से थोड़ा लंबा बोल गया, इसके लिए आप सबसे माफी चाहता हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपको मैंने बहुत निराश नहीं किया होगा। जितनी मेरी समझदारी थी, जितनी जानकारी थी, उसके आधार पर बहुत सारी चीजें आपसे साझा की हैं। मुझे उम्मीद है कि इन प्रश्नों पर जो कमियां और खामियां थी उसमें डॉक्टर धीरेन्द्र राय की कोई जिम्मेदारी नहीं है, बीएचयू के के विद्यार्थी होने के नाते बनारस विश्वविद्यालय की कोई जिम्मेदारी नहीं, वो मेरी कमियां हैं। इसके लिए मैं आप सब लोगों से अग्रिम माफी चाहता हूं। अगर आपके कुछ सवाल होंगे तो मैं उनका जवाब भी देना चाहूंगा। धीरेन्द्र जी।
आ, सर एक दो सवाल है जो कॉमन है कि अचानक कोई महामारी अगर किसी विदेश में आती है तो सरकारों की तरफ से ऐसा कोई मैकेनिज्म हो जिसकी सूचना बहुत शीघ्र अतिशीघ्र लोगों तक पहुंच जाए, उसके प्रिकॉशंस क्या होंगे? हाँ, हालांकि ये है कि उसके सिम्टम्स इतनी जल्दी मिलते नहीं है जैसे कोविड के बाद में मिले। चेतन जी की बीमारी के बाद पता चला कि किडनी भी कोलैप्स हो सकती है इससे, अभी तक तो हम लोग बहुत कुछ सुन रहे थे। तो वो सिम्टम्स भी एक बड़ा असर करता है, लेकिन फिर भी ये सवाल था लोगों का कि किस तरीके से पहुंचे।
आपने बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठाया और जैसा जिसके बारे में मैंने चर्चा भी की कि चीन में जब ये वायरस फैला और ये ध्यान होगा कि वहीं के एक डॉक्टर ने सबसे पहले इसके बारे में चेतावनी दी कि ये पहले की तुलना में कुछ अलग बीमारी है, पर उसको चुप करा दिया गया, उसको उसको पुलिस ने गिरफ्तार करके धमकाया। यही नहीं, उस डॉक्टर की मौत हो गई, खुद उस संक्रमित होकर के उसकी मौत हो गई। मुझे लगता है कि चीन की सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी छवि को साफ सुथरा रखने के लिए, बचाने के लिए इस बीमारी को दबाने की कोशिश की। आ, जिस तरह से विश्व स्वास्थ्य संगठन को भी इसमें सक्रिय तरीके से, प्रोएक्टिव तरीके से आगे बढ़ करके कार्रवाई करनी चाहिए थी, वहां भी जरूर आ, मुझे लगता है कि थोड़ी लापरवाही रही। शायद उसके पीछे एक वजह यह होगी कि जब सार्स को महामारी घोषित किया गया था तो सार्स उतनी बड़ी महामारी नहीं हुई, कुछ ही देशों तक वो सिमट करके रह गई और उसमें बहुत कम मौतें हुई। और उस समय विश्व स्वास्थ्य संगठन की बहुत आलोचना हुई कि क्यों आपने सार्स को महामारी घोषित कर दिया, क्या इसके पीछे दवा कंपनियों की भूमिका थी। तो इस बार उन्होंने, जिसको कहते हैं जले ने फूंक फूंक करके पीने के चक्कर में, उन्होंने इस बार देर से घोषणा की और तब तक वो वो वायरस पूरी दुनिया में फैल चुके थे। तो मुझे लगता है कि इसका एकमात्र सबक और आने वाले समय की चुनौती यह है कि न सिर्फ नागरिक समाज सतर्क रहे, बल्कि अब यहां पत्रकारिता की भूमिका भी धीरेन्द्र जी बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है।
जी जी।
चीन में स्वतंत्र पत्रकारिता नहीं है, वहाँ पर पत्रकारिता की स्वतंत्रता नहीं है, बोलने की आज़ादी नहीं है। और नतीजा यह है, जैसा कि अमर्त्य सेन ने अपने शोध से ये बताया है कि भारत में अकाल आया और चीन में अकाल आया तो चीन में ज़्यादा लोग मारे गए, भारत में कम लोग मारे गए। इसके एक बड़ी वजह यह थी कि भारत में स्वतंत्र प्रेस था। इस स्वतंत्र प्रेस के कारण इस मा, मामले को राष्ट्रीय स्तर पर उठाया गया और सरकार पर दबाव पड़ा और उसको कार्रवाई करनी पड़ी। चीन में ऐसा कुछ नहीं हुआ, यहाँ दबाया गया। और नतीजा यह है कि मुझे लगता है कि जब भी इस तरह की घटनाएँ हों तो मीडिया को बहुत प्रोएक्टिवली इसको रिपोर्ट करना चाहिए, सरकारों को इसको दबाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, शोध समुदायों को, यूनिवर्सिटीज को, शोधकर्ताओं को तुरंत आगे आकर के इसके बारे में खोजबीन करनी चाहिए। और मुझे लगता है कि एक अंतरराष्ट्रीय सहयोग की जो मौजूदा व्यवस्था है विश्व स्वास्थ्य संगठन के तहत, जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है, उसको और मज़बूत करने की ज़रूरत है, उसको और कड़ा करने की ज़रूरत है, ताकि इस तरह की Mahamariyan दुनिया के किसी भी देश में किसी भी कोने में फैलें तो पूरी दुनिया को वो पता चल सके और हम सब लोग सचेत हो सकें समय रहते हुए।
जी। आ, समय से ज़्यादा आपने समय नहीं लिया सर। हम लोग तो लगातार चाह रहे थे, कई मैसेज आया कि बहुत शानदार चल रहा है। कुछ लोगों ने तो ये लिखा कि आ, जिस तरीके से भाषा का इस्तेमाल, जिस तरीके से तथ्य और बाकी सारी चीज़ें आ रही, ऐसा लग रहा है कि जैसे हम लोग कोई संस्मरण सुन रहे हैं, वो सब कुछ आँखों के सामने बीता। तो ये हम महसूस कर सकते हैं बतौर शोधकर्ता कि बहुत सारे अनुभव पढ़ते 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 वो जहन में उतरते चले जाते हैं और हम फिर उनके ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्यों में इतना अंतस और इतना गहरे धंसते चले जाते हैं जैसे लगता है कि वो सब कुछ हमारी आँखों के सामने का दृश्य है। तो किताबों में न सिर्फ़ आपने पढ़ा बल्कि उन महामारियों के पूरे परिदृश्य को जो बचपन में आपने देखा था उससे रिलेट किया और उसको जिया। तो ये जो दर्शन है, ये दर्शन उन पन्नों में जो एक बहुपठितता धर्म आपने विकसित किया एक अध्यापक के नाते, तो यह धर्म भी आपके प्रति एक नए तरीके का प्रज्ञा चक्षु रख रहा था, जिस चक्षु से आप उस चीज़ को देख पा रहे थे और कह पा रहे थे।
असल में ये ये जो Mahamariyan थीं, आ, इन महामारियों के बारे में बहुत कम चर्चा हुई है, आ, बहुत कम बातें हुई। जैसे भारत में ही देखिए कि 19वीं सदी के दूसरे दशक से लेकर के 20वीं सदी के दूसरे दशक में जिस देश में या जिस उपमहाद्वीप में चार करोड़ लोगों की मौत हुई हो महामारियों से सिर्फ, आप कल्पना करिए, लेकिन उसके बारे में बहुत कम शोध हुआ है, बहुत कम किताबें हैं, बहुत कम जानकारी है। एक तरह से वो हमारी स्मृति से बाहर चला गया है, बहुत कम चर्चाएँ। अभी कोविड के समय में फिर से चर्चा होने लगी, नहीं तो उसके बारे में बहुत कम चर्चा है। जितना युद्धों के बारे में है, उपनिवेशवाद के बारे में है, राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में, यह संभव है कि ये जो 18वीं, 19वीं और 20वीं शताब्दी है, ये जो तीन शताब्दियाँ हैं, इन शताब्दियों में एक तरह से कहिए तो दुनिया का में काफी उथल-पुथल थी। ये एक तरह से राजनीतिक क्रांतियों का दौर है। फ्रेंच क्रांति और अमेरिकी क्रांति हुई 18वीं शताब्दी के आखिरी वर्षों में। 19वीं सदी के शुरुआती दशक में ये महामारियाँ शुरू होती हैं। यही दौर पूंजीवाद के विकास का है, जब दुनिया में कई मतलब औद्योगिक क्रांति भी हो रही थी। यही दौर उपनिवेशवाद का भी है और साम्राज्यवाद का भी है, जब ब्रिटिश साम्राज्यवाद, जर्मन साम्राज्यवाद पूरी दुनिया में, खास करके लैटिन अमेरिका में, अफ्रीका में, एशिया में अपने पर फैला रहा था। भारत को गुलाम बनाया गया। यही दौर था। यही दौर था जिसको हम कहते हैं कि भूमंडलीकरण का पहला दौर। इस भूमंडलीकरण के दौर में लोग यहाँ से, जैसे आप कल मॉरिशस के जिन सज्जन को आप बुला रहे हैं बातचीत करने के लिए, आप देखिए जी, तो उनको जिनको आप बुला रहे हैं कल बात करने के लिए, वो सब लोग भारत से ले जाए गए उन देशों में।
केवल नाइक साहब।
ये जो प्रवासी लोग उठा करके ले गए, तो अब पता चल रहा है कि उस जो लोगों को ले जाया गया इन देशों में, खास करके अमेरिका में जब यूरोप से जब अमेरिका को खोजा कोलंबस ने पहली बार, तो उस समय से लेकर के अमेरिका में जब लोग यूरोप से जाने शुरू हुए, बारबाडोस और बाकी जगहों पर ब्रिटिश साम्राज्य और उपनिवेशवाद ने भारतीय लोगों को और एशिया से लोगों को ले जाकर के बसाना शुरू किया, उनके साथ बीमारियाँ भी चल करके वहाँ तक पहुँची और वो महामारियाँ बनी।
जी।
और उन देशों में वो बीमारियाँ पहले से नहीं थी तो वहाँ इम्यूनिटी नहीं थी और उसके कारण लाखों लोगों की मौत हुई, पूरी की पूरी जनसंख्या साफ हो गई। तो महामारियों के बारे में एक सबसे बड़ी बात तो यह है कि हमारी स्मृति से लोप हो गई, क्योंकि युद्धों में हमारा ज्यादा ध्यान रहता है, हमारे राजनीतिक उतार चढ़ाव में ज्यादा ध्यान रहता है। लेकिन अच्छा किया आपने आज महामारियों पर चर्चा की। महामारियाँ हमारे स्मृति से लोप नहीं होनी चाहिए, महामारियों पर चर्चा होती रहनी चाहिए। यही हमें सजग बनाए रखती हैं, यही हमें सतर्क बनाए रखती हैं, यही इंसान के अंदर ये बना करके भावना रखती है कि जब महामारियाँ आए तो एक दूसरे से हम न लड़ें, एक दूसरे को शक की निगाह से न देखें कि भाई ये कहीं हमको फैला तो नहीं देगा, बल्कि मिल करके अगर हम लड़ सकें, हमारे अंदर सामूहिकता हो। और प्लेग उपन्यास का जो, मैं तो आपके श्रोताओं को ये कहूँगा कि जो अल्बेर कामू का महान उपन्यास है प्लेग, वो जरूर पढ़ें। प्लेग की आखिरी जो चार लाइनें हैं, जब औरान शहर में प्लेग खत्म हो जाता है, उस पर विजय पा लिया जाता है और पूरे शहर में पटाखे चल रहे हैं, दीपावली का माहौल है, उस समय जो डॉक्टर उस आ, आ, उस प्लेग से लड़ने में सबसे उसकी अग्रणी भूमिका थी, वो चुपचाप शहर को देख रहा है अपने कमरे की खिड़की से और याद कर रहा है कि देखो आज इस पूरे शहर में इस तरह से जश्न मनाया जा रहा है जैसे कभी कोई प्लेग और महामारी थी ही नहीं।
और उसने फिर आगे जो आखिरी लाइनें, दो तीन लाइनें हैं, उसमें वो कहते हैं अल्बेर कामू कि उस डॉक्टर को लग रहा है कि ये इंसान जब जब बहुत सुख के निद्रा में आ जाएगा तो ये चूहे फिर से जग करके उनको महामारी लेकर के आएँगे और उनको सजग और सतर्क करेंगे, उनको बताएँगे कि उनकी की सीमा क्या है। एक मनुष्य के रूप में तमाम तरक्की और प्रगति के बावजूद हमको लगता है कि हमने दुनिया पर विजय हासिल कर ली, लेकिन एक वायरस ने देखिए पूरी दुनिया को और उसकी पूरी तरक्की को किस तरह से बिल्कुल ज़मीन पर ला करके खड़ा कर दिया, हमको धूल धूसरित कर दिया। तो एक वायरस के अंदर भी इतनी ताकत हो सकती है, तो हमें ये मानना चाहिए। कई बार लोग, बहुत लोग जो विज्ञान में विश्वास करते हैं, तरक्की में बहुत विश्वास करते हैं, वो समझते हैं कि मनुष्य ही इस, इस दुनिया का राजा है, वो चाहे तो इस दुनिया में जो कुछ कर सकता है, इस पृथ्वी में जो कुछ कर सकता है। नहीं भाई, अपनी सीमाएँ समझो। इस महामारी ने हमें अपनी सीमाएँ भी बताई हैं। एक वायरस भी पूरी मानवता को खत्म कर सकता है, ये समझने की ज़रूरत है। पूरी दुनिया में और इस पूरी धरती पर वायरसेस भी हैं, बैक्टीरिया भी हैं, जीव जंतु भी हैं, पेड़ भी हैं, नदियाँ भी हैं। उन सब का इस धरती पर उतना ही हक है जितना मनुष्य के रूप में हमारा है। अगर हमने अपना हक ज़्यादा जताना शुरू कर दिया तो कोई ना कोई वायरस आएगा और हमको सबक सिखा करके जाएगा। तो हमें सतर्क रहना है, इतना ज़्यादा सुख और समृद्धि में नहीं डूब जाना है कि हम भूल जाएँ कि Mahamariyan हमारे हमारे पूरे मानवता को नष्ट कर सकती हैं। मनुष्य यहाँ तक पहुँचा है तो अपनी एकजुटता के कारण पहुँचा है, अपने साथ रहने की और त्याग की भावना के कारण पहुँचा है, अपनी उदात्तता की भावना के कारण पहुँचा है। तो मुझे लगता है कि इस महामारी का एक बहुत बड़ा सबक यह भी है।
बहुत बहुत आभार सर। और समय रहते, हमने समय ज़्यादा नहीं लिया, समय रहते बल्कि हमने बल्कि सामयिक विषय पे एक ज़रूरी चर्चा की। और यह चर्चा काशी हिंदू विश्वविद्यालय से शुरू हुई है तो निश्चित तौर पे एक वैश्विक आधार भी लेगी और होना भी चाहिए इस तरीके के विषयों पे चर्चा। यकीन मानिए सर, आज जब हम लोग आपको सुन रहे थे और बहुत सारे उसमें कमेंट भी आए हैं कमेंट बॉक्स में, बहुत सारे ऐसे पहलू थे प्लेग और चेचक के बारे में तो हम लोगों ने सुना था, लेकिन जो छोटी छोटी बीमारियों के बहाने जो छोटे छोटे संस्मरण थे, जो छोटी छोटी छोटे सबक थे, जो उनसे फिर बाद में जो पूरी दुनिया में एक वैश्विक स्तर के जो बदलाव देखने को मिले, इन सारे विषयों पे हम लोग पहली बार सुन रहे थे और समझ रहे थे। पढ़ने के साथ साथ वो सारी चीज़ें उस तरीके से जहन में नहीं उतर पाई थी। तो मुझे लगता है कि आज जो भी इस व्याख्यान को सुन रहा होगा, एक नए सिरे से पूरी भारत के संदर्भ में नहीं बल्कि वैश्विक परिप्रेक्ष्य में महामारियों के संदर्भ को एक नए नज़रिए से देखना शुरू करेगा और यहाँ से एक नई दृष्टि का विकास हुआ है। तो इसके लिए बहुत बहुत आभार सर, जिसके प्रति आपने हमें चेताया, जिसके प्रति आपने उस सबक की चर्चा की, भविष्य की जो भावी चुनौतियाँ हैं उससे और उससे निपटने के रास्ते क्या हो सकते हैं।
तो इन सारे विषयों पे एक गंभीर चर्चा और एक बहुत गंभीर विषय पे आपने जिस एक तरीके से तथ्यों के साथ और उन पारंपरिक मूल्यों का भी याद दिलाया जो पारंपरिक मूल्य पीछे छूट रहे थे, खास करके मनुष्यता की अंधभक्ति और खास करके अपने आप को बहुत तेजी से आगे बढ़ाने की होड़ के चक्कर में। आपने कहा कि एक वायरस पूरी दुनिया को तबाह कर सकता है, मानवीय पूरी सभ्यता को खत्म कर सकता है। तो वैसी स्थिति में फिर से हमें ठहर करके अपने उन पारंपरिक पहलुओं पर ध्यान देना होगा जिसकी तरफ ने आपने हमारा ध्यान आकर्षित किया है। आज का व्याख्यान निश्चित तौर पे हमें एक नई दिशा और मार्गदर्शन प्रदान करेगा, ऐसी हमारी अपेक्षा है। बहुत बहुत आभार सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर धीरेन्द्र राय जी, बीएचयू पूरा छात्र प्रकोष्ठ को मेरी तरफ से बहुत बहुत आभार कि आपने इस विषय पर मुझे बोलने के लिए बुलाया। आ, मुझे एक तरह से BANARS HINDU UNIVERSITY के इस वर्चुअल निमंत्रण में भी ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने घर में हूँ। इस विश्वविद्यालय ने मुझे बनाया है। आ, इस विश्वविद्यालय का बहुत अमिट योगदान है। एक तरह से जिसको हम कहें ये हमारे लिए मातृ संस्था की तरह है। ये मातृ संस्था के के योगदान को मैं कभी भूल नहीं सकता। आपने याद किया, बुलाया और ये गौरव और गर्व का क्षण दिया मुझे, इसके लिए मैं आपका भी बहुत आभारी हूँ धीरेन्द्र जी, विश्वविद्यालय प्रशासन का आभारी हूँ। और मुझे उम्मीद है कि ये जो चर्चा आपने शुरू की है विश्वविद्यालय की स्थापना के मौके पर, वसंत पंचमी, जब भी मैं विद्यार्थी था तो उस वसंत पंचमी की मुझे याद थी। मुझे उम्मीद है कि आज जब आप वसंत पंचमी के इस मौके पर, विश्वविद्यालय के स्थापना दिवस के मौके पर ये व्याख्यानों की एक श्रृंखला चला रहे हैं, इन इस श्रृंखला से एक तरह से नए वसंत का आगमन हम देख सकेंगे। इस महामारी से हमें मुक्ति मिलेगी, हम सब लोगों के बीच में मिलना मिलाना बढ़ सकेगा। बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत आभार।
ये अवसर उपलब्ध कराने का सामर्थ्य धीरेन्द्र या इस विश्वविद्यालय से जुड़े किसी व्यक्ति में नहीं हो सकता सर। ये महामना की तपनिष्ठा और उस परिश्रम का प्रतिफल है कि हम सब इसमें पुष्पित पल्लवित हो रहे हैं और कहीं ना कहीं आपको अवसर मिला इस संस्था से निकल करके इसके नैतिक मूल्य जो आदर्श है उन आदर्शों के साथ अध्यापन अध्ययन से आप जुड़े, कहीं ना कहीं उन नैतिक आदर्शों और मूल्यों के साथ अवसर मिला, हम जुड़े। ऐसे तमाम असंख्य लोग हैं जो पूरी दुनिया में जुड़े और जुड़े हुए हैं और लोगों को जोड़ रहे हैं। तो ये जुड़ने और जोड़ने का सिलसिला है और मातृ संस्था से निकले हुए वे सारे लोग इस काशी हिंदू विश्वविद्यालय को उसी भाव के साथ आत्मसात करते हैं। इसीलिए मैंने अन्नपूर्णा शुक्ला जी से जब तीन चार दिन पहले बात किया तो मैंने कहा कि आपकी प्रज्ञा चक्षु से हम महामना का दर्शन कर रहे हैं, क्योंकि आपने महामना को देखा है और हमें आपको देखने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। यह भी बड़ा कम होता है। और उन परिस्थितियों में यह दुनिया का इकलौता विश्वविद्यालय जहां हर बच्चे से आप पूछिए तो वो खड़ा होकर कहता है कि मैं महामना का मानस पुत्र हूं, मैं महामना की मानस पुत्री हूं, और विश्वविद्यालय की हर चीज पे उसी भाव के साथ अपना अधिकार बताता है। तो ये अधिकार और यह सामर्थ्य सामान्य तौर पे और विश्वविद्यालयों में देखने को नहीं मिलता किसी भी विद्यार्थी या छात्र में।
तो ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय का निमंत्रण है। ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय ने अपनी पूरी बाहें फैला करके अपने पुरातन छात्रों और अपने पुराने गौरवों का स्मरण किया है। तो ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय का आमंत्रण है। पूरे विश्वविद्यालय परिवार की तरफ से सर आपका बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत अभिनंदन।
बहुत बहुत आभार।